Hello dear, good evening everyone, कैसे हो बच्चों आप सभी? I welcomes you all on CareerPoint NTSE channel once again. और आज का जो हमारा session है actually it is based on हमारे जो लास्ट प्रीवियस चैप्टर लेक्चर्स थे जिसमें हमने डिस्कस किया था light, उसी के ऊपर बच्चे Menti quizzes. Okay, so hello everyone, hello Pooja, hello Sanskriti, Vibhakar, Munna Dubey, Abhijeet, everyone बच्चों कैसे हो आप सभी? रामलिंग हुले, सक्षम, मुन्ना दुबे, एवरीवन बच्चे। यस दिशा, बिल्कुल। अब बताइए आप सभी कैसे हो, बिल्कुल बताइए, type in the comment box. Saksham आज जीतूंगा सर, वेरी गुड बच्चे, बहुत बढ़िया, अच्छी स्पिरिट है इस, आ, बिल्कुल जीतना ही चाहिए, because जो भी आज यहाँ पर जीतने वाला है उन सभी के लिए वापस से वही है वॉल ऑफ फेम। तो वॉल ऑफ फेम पर अगर आपको अपनी पिक्चर चाहिए तो बच्चे बिल्कुल फर्स्ट आ जाइए, सेकंड आ जाइए, अभी थर्ड आ जाइए, सभी को जीतना चाहिए, है ना। मैं तो कहता हूँ सभी जीते, बिल्कुल बच्चे। Munna Dubey I am fine बच्चे, आप बताइए आप कैसे हो? यस विभाकर जोशी वेरी गुड बच्चे, फाइन रहो हमेशा, फिट रहो। अब तो न्यू ईयर भी आने वाला है और कल न्यू ईयर की मेंटी भी आपके लिए है। हेलो I am fine बच्चे, बिल्कुल परफेक्ट हूं मैं, एकदम fantastic. Hello Tayyaba, good evening बच्चे, कैसे हो आप Tayyaba? Type in the comment box, बता दीजिए आप कैसे हो। Good evening Jasmine, good evening Pooja. Okay dear all, so first of all आज का जो मेंटी है उसको हम स्टार्ट करने वाले हैं। मैं आपको कोड दे देता हूं, ओके मैं कोड आपको दे देता हूं ताकि आप सभी मेंटी को ज्वाइन कर लो। So code for today's Menti is, it is one two double six four five four, one two double six four five four, it is one two double six four five four. मैं मेंशन कर देता हूं यहां पर one two double six four five four, it's one two double six four five four. तो बच्चे जल्दी से मेंटी को ज्वाइन कर लीजिए और साथ ही में session को भी शेयर कर लीजिए अपने फ्रेंड के साथ, ताकि आपके जो फ्रेंड है वो भी यहाँ पर आ जाए और वो भी मेंटी को ज्वाइन कर ले। क्योंकि बच्चे आज की जो मेंटी है इसमें बहुत मजा आने वाले हैं। फिफ्टी क्वेश्चन है बच्चे, लेकिन हम बहुत ही फास्ट चलेंगे क्योंकि यहाँ पर जो टाइम लिमिट है एवरी क्वेश्चन के लिए वो ओनली ट्वेंटी सेकंड्स है। Twenty to twenty five seconds time limit रहेगा बच्चे। सो जल्दी से जल्दी इस session को शेयर कर लो अपने फ्रेंड के साथ, और जिसको मेंटी ज्वाइन करनी है बच्चे वो भी मेंटी ज्वाइन कर ले फटाफट से। One two double six four five four आपको कोड डायल करना है, ठीक है बच्चे। मेंटी को ज्वाइन करने के लिए क्या करना होगा आपको मैं ये भी बता देता हूं।
Those want to join the Menti बच्चे, मेंटी को ज्वाइन करने के लिए सबसे पहले आपको जाना होगा www.menti.com पर और वहां पर आपको अपना नेम पुट करना है। Then after putting your name आपको कोड एंटर करना होगा, सॉरी पहले आपको कोड एंटर करना होगा, that is one two double six four five four, one two double six four five four. Code को एंटर कीजिए और कोड को एंटर करने के बाद आपको अपना नेम वहां पर पुट करना है, that is all about. तो बस इतना कर लो, है ना, जल्दी जल्दी चलेंगे बच्चे बिल्कुल। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये देख लेते हैं मेंटी कितने ने ज्वाइन किया है। अभी मेंटी में ओनली थर्टी स्टूडेंट ने ज्वाइन किया, बच्चे फिफ्टी स्टूडेंट ज्वाइन कर ले, फिफ्टी इज एनफ, सिर्फ पचास फिफ्टी स्टूडेंट ज्वाइन कर ले और हम मेंटी को स्टार्ट कर देंगे। चलो उससे पहले मैं कुछ इन्फॉर्मेशन आपको दे देता हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। First of all CP SET, I think CP SET के लिए आप सभी ने अप्लाई कर दिया होगा, लेकिन जिस स्टूडेंट ने अभी तक सीपी सेट के लिए अप्लाई नहीं किया है वो भी बच्चे जल्दी से सीपी सेट के लिए अप्लाई कर लें, क्योंकि बहुत ही बेनिफिशियल एग्जाम है आप सभी के लिए। ये भी एक तरीके से स्कॉलरशिप टेस्ट ही है सीपी सेट। इसमें आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। आपके आने वाली क्लासेस के अंदर आपकी जो फी होगी वो फी वेव ऑफ हो सकती है। फी वेव ऑफ कैसे हो सकती है, इसके लिए आपको सीपी सेट एग्जाम देना होगा। ऑल इंडिया में आपकी रैंक आपको पता लग जाएगी, 90% तक स्कॉलरशिप है, मेडल और सर्टिफिकेट भी मिलेंगे और इसके अलावा आप अपनी परफॉर्मेंस को एनालिसिस भी कर सकते हो। तो बच्चा I think आप सभी को पता होगा, जिसने अप्लाई नहीं किया है वो भी अप्लाई कर दे सीपी सेट को जल्दी से, है ना, क्योंकि टिल फाइव फिफ्थ ऑफ जनवरी तक अगर आप अप्लाई करोगे तो ये इसका रजिस्ट्रेशन भी एब्सोल्युटली फ्री है, लेकिन अगर आप फिफ्थ ऑफ जनवरी के बाद अगर आप अप्लाई करोगे तो फिर आपको फिफ्टी रुपीज चार्ज होगा। तो इससे ज्यादा बढ़िया है कि फिफ्टी जनवरी फाइव फाइव जनवरी का वेट ना करें, फिफ्थ जनवरी का वेट ना करें, उससे पहले ही सीपी सेट के लिए अप्लाई कर दे बच्चे। सेकेंड इंफॉर्मेशन है eCareerPoint लर्निंग ऐप, क्योंकि आपको सीपी सेट के लिए अप्लाई करना है तो सीपी सेट के लिए अप्लाई करने के लिए बच्चे आपको सबसे पहले डाउनलोड करना होगा eCareerPoint लर्निंग ऐप को, क्योंकि सभी एग्जाम्स की रिगार्डिंग जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपको कहाँ मिलेगी, eCareerPoint लर्निंग ऐप पर। सीपी सेट के लिए अप्लाई कहाँ पर करना है, eCareerPoint लर्निंग ऐप पर। टीचर्स यहाँ जो भी मेंशन करते हैं उसकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी, eCareerPoint लर्निंग ऐप पर। क्लासेस ज्वाइन करनी है, एनडीए का कोर्स करना है, गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है, आईआईटी की प्रिपरेशन करनी है, नीट की प्रिपरेशन करनी है, सिक्स टू टेन प्री फाउंडेशन अच्छा करना है, कुछ भी हो बच्चे सभी की इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी eCareerPoint लर्निंग ऐप पर, सभी के कोर्सेज भी आपको मिलेंगे ई करियर लर्निंग ऐप पर। तो बच्चे बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट ऐप है, बहुत ही बेनिफिशियल ऐप है आप सभी के लिए। और मैं आपको बता देता हूं, एक सर्वे के according eCareerPoint लर्निंग ऐप अभी तक का फास्टेस्ट ग्रोविंग ऐप है। जितनी भी लर्निंग के ऐप्स हैं उनमें सबसे फास्टेस्ट ग्रोविंग ऐप है eCareerPoint लर्निंग ऐप। और बच्चे ये सब कुछ हो पाया है बिल्कुल आप सभी के प्यार और मोहब्बत की वजह से। बिल्कुल विभाकर जोशी खाते खाते कर लीजिए बेटा, doesn't matter. Dishant Kumar, Shashank, Dushyant Kumar, Vinay Kumar, Hardik Jain, Rishi Kashyap, Vibhakar Joshi, everyone, Jasmine Pandey. बच्चे सबसे पहले session को आपको शेयर भी करना है, session को शेयर कीजिए, session को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ, आपके फ्रेंड से कहिए वो भी आपके साथ कॉम्पीट करें। आपको भी पता लगना चाहिए आपके फ्रेंड कहाँ तक है और आपके फ्रेंड को पता लगना चाहिए आप कहाँ तक हो। तो बिल्कुल अपने फ्रेंड के साथ भी, अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर करें बच्चे। सेकंड इंफॉर्मेशन हम देख लेते हैं, that is for your elders. PCB का कंप्लीट कोर्स हो रहा है बच्चे नीट 2021 के लिए 100 डेज में, ओनली 100 डेज में, जिसकी फीस भी बहुत नॉमिनल है, ओनली 16,000 रुपीज। अगर आप चाहें तो, आपके एल्डर्स चाहें तो कोई सा भी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट भी ऑप्ट कर सकते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, तो उनकी भी फीस बहुत ही नॉमिनल है। सेकंड और भी इंफॉर्मेशन है, that is the for IIT aspirants. अगर इस बार अगर आपको पता हो तो इस बार आईआईटी 4 टाइम्स होने वाला है, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, सॉरी फरवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई। तो बच्चे कोई सा भी अटेम्प्ट आप करने वाले हो या आपके एल्डर्स लेने वाले, आप नहीं, आपके एल्डर्स जो भी अटेम्प्ट करेंगे आईआईटी के लिए, अगर उनको प्रिपरेशन करनी है, बहुत ही Quick Revision अगर उनको करना हो तो बच्चे Crash course है, और ये Crash course भी काफी नॉमिनल प्राइजेस के अंदर है, ओनली 4000 रुपीज के अंदर, जहां पर आपको डेली लाइव क्लासेस मिलेगी, साइंटिफिक प्लान है, concept building, class notes, live discussion, सब कुछ, और बहुत ही एक्सपीरियंस फैकल्टी बच्चे यहाँ पर एसके जी सर, राजीव सर और एमजे सर। इसके अलावा बच्चे ट्वेल्थ की प्रिपरेशन करनी हो आपके एल्डर्स को तो उनके लिए भी Crash course ऑन गोइंग है ओनली इन 5000 रुपीज में। So that is the all about of the courses. And अब हम देख लेते हैं अभी तक बच्चे ज्वाइन किया है 40 स्टूडेंट ने, 40 स्टूडेंट ने ज्वाइन कर लिया है। बच्चे आप भी ज्वाइन कर लीजिए जल्दी से। बच्चे शक्ति स्वराज इस बार 4 अटेम्प्ट मिल रहे हैं, एक स्टूडेंट को 4 अटेम्प्ट मिल रहे हैं। 4 अटेम्प्ट में से जो भी अटेम्प्ट सबसे बढ़िया होगा उसी की जो रैंक होगी जेईई की वो कंसिडर की जाएगी। तो आप दीजिए, 4 टाइम्स दीजिए, ठीक है बच्चे। तो 40 स्टूडेंट ने ज्वाइन कर लिया है। जिन स्टूडेंट ने अभी तक मेंटी को ज्वाइन नहीं किया है उनको मैं बता देता हूं बच्चे, code for Menti is 1, it is 1266454। So hurry up, join fast by dialing the code 1266454। आपको जाना है बच्चे www.menti.com पर और आपको कोड यूज करना है, it is the 1266454। जैसे आप ये कोड वहां पर पुट करोगे, हाँ बच्चे बिल्कुल स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करने ही आए हैं, स्टार्ट करेंगे हार्दिक बिल्कुल करने वाले हैं, लेकिन आपके जो फ्रेंड्स है हार्दिक वो भी आ जाए यहाँ पर, है ना। मुझे बहुत सारे फ्रेंड्स के यहाँ पर, आपके बहुत सारे फ्रेंड्स है, मुझे बहुत सारे बच्चों का यहाँ पर वेट है, तो वो बच्चे भी आ जाए बिल्कुल। बच्चे स्टार्ट करने ही वाले हैं। सौरभ गुप्ता, मुकुल चौधरी, हार्दिक जैन, ऋषि कश्यप, जैस्मिन पांडे, आर्यन गिरी, Menti code बच्चे it is the one two double six four five four. So सिर्फ 50 स्टूडेंट ज्वाइन कर लें, that is all enough for us, और हम स्टार्ट कर लेंगे। ऑलरेडी यहाँ पर 48 हो चुके हैं, टू स्टूडेंट और, टू स्टूडेंट और आ जाएं बच्चे तो बस हम हमारी जो मेंटी है उसको हम स्टार्ट कर देंगे। सो, जल्दी से session को शेयर कर लीजिए अपने फ्रेंड के साथ, और बच्चे लाइक करिए, जो भी यहाँ पर नए हैं उनको session को लाइक भी करना है। जो स्टूडेंट नए हैं first time career point NTSE channel पर आए हैं बच्चे, उन्हें ये चैनल सब्सक्राइब भी कर लेना है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके ही रिगार्डिंग, आपके ही रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन जो है। तैयबा चौधरी लिसन बच्चे, तैयबा चौधरी मैं आपको बताता हूँ ज्वाइन को आपको मेंटी कैसे ज्वाइन करना है। तैयबा आप ऐसा कीजिए बच्चे, सबसे पहले आप जाइए किसी भी ब्राउजर पर, चाहे यूसी ब्राउजर हो सकता है, चाहे ओपेरा ब्राउजर हो सकता है मोबाइल पे, या फिर आप चले जाइए गूगल क्रोम पर। गूगल क्रोम पर जाइए, वहां पे सर्च करना है आपको Menti डॉट कॉम। जो फर्स्ट रिजल्ट आएगा उस रिजल्ट को ओपन कीजिए, Menti डॉट कॉम को ओपन कीजिए। Menti डॉट कॉम ओपन करने के बाद बच्चे आपको वहां पर ये कोड पुट करना है one two double six four five four. जैसे आप one two double six four five four code को एंटर करोगे, कोड को एंटर करते ही आप ज्वाइन कर लोगे मेंटी को। आपको अपना नेम वहां पर डाल देना है तैयबा चौधरी, और फिर आपके पास मल्टीपल क्वेश्चंस आएंगे और क्वेश्चंस के आंसर आपको देना है। हाँ सौरभ गुप्ता मुझे दिख गया बच्चे, 60 हो गए और भी है ना, 59 हुए हैं, 60 हो गए स्टूडेंट, तो 60 स्टूडेंट ने ज्वाइन कर लिया है बच्चे। तो बस स्टार्ट करने वाले हैं, स्टार्ट करने वाले बच्चे last one minute, last one minute और है ना, वेट कर लेते हैं। और भी बहुत सारे स्टूडेंट हैं, उन्होंने कहा सर हम भी आएंगे, तो वो भी आ जाए, बिल्कुल एक मिनट उनका भी वेट कर लेते हैं, 1 मिनट है ना, लास्ट 1 मिनट बच्चे हैं, फिर हम स्टार्ट करने ही वाले हैं मेंटी को, बिल्कुल। And code for the today's Menti is one two double six four five four. What is not opening बेटा? ओके मैं रिफ्रेश कर देता हूं, डोंट वरी, मैं कर देता हूं रिफ्रेश, डजंट मैटर ना, यस ओके। सो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। आई थिंक आपको है ना क्वेश्चन नंबर 1 तो दिख ही गया है, तो फिर भी डजेंट मैटर, सभी को दिख गया है तो सभी के पास ऑप्शन है, सभी के पास चांस है, है ना, सभी उसका आंसर देख सकते हैं और दे भी सकते हैं। तो स्टार्ट करने वाले बच्चे, डोंट वरी, है ना, सभी को एक बार सोल्व करने दो क्वेश्चन नंबर 1, अब तो आपको दिख ही गया है, तो डजेंट मैटर। फिर भी जो स्टूडेंट यहाँ पर नए हैं, नहीं दिखा, ओके नहीं दिखा है, बोल रहा है मुकुल चौधरी, बोल रहा है सर मुझे नहीं दिखा, डजेंट मैटर बच्चे, जिसको दिख गया है अगर वो भी एक बार सोल्व कर लें, बस स्टार्ट करने वाले हैं ना, डोंट वरी, हम स्टार्ट करने ही वाले हैं। यस ओके, सो स्टार्ट कर लेते हैं बच्चे। आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको ज्वाइन करना है, आपको जाना है w w dot menti dot com पर, वहां पर आपको कोड पुट करना है, it is the one two double six four five four. और फिर आपके पास बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे, आपको क्वेश्चंस का जल्दी से जल्दी रिप्लाई करना है बच्चे, ठीक है। यस, अब देखो आपकी मेंटी जो career point यूजर बोर्ड है वहां पर भी कोड आ गया है one two double six four five four और लिंक भी आपको मिल गया है बच्चे। तो बस अब लिंक से आप डायरेक्टली ज्वाइन कर लीजिए, क्लिक कर दीजिए। नाइट बोर्ड ने आपको लिंक दे दिया है, लिंक पर जाइए, वहां पर क्लिक कीजिए, जल्दी से क्लिक कर आप भी मेंटी को ज्वाइन कर लीजिए। तो 67 स्टूडेंट ने ज्वाइन कर लिया है बच्चे। जिसको मेंटी ज्वाइन नहीं हो रही है, तैयबा चौधरी बच्चे, अगर आप मेंटी ज्वाइन नहीं कर पाए हो अभी भी तो डोंट वरी, यहाँ पर नाइट बोर्ड ने आपको लिंक दे दिया है, जाइए लिंक पर और डायरेक्टली आप मेंटी को ज्वाइन कर लीजिए। ओके, बिल्कुल बच्चे ना, स्टार्ट करते हैं। यस, स्टार्ट कर ही रहे हैं बच्चे। So that is the question number 1. Okay, get ready. The speed of light in water is 2.25 into 10 to the power 8 meter per second. If the speed of light in the vacuum is 3 into 10 to the power 8 meter per second, then the refractive index of the water will be. The question is about refractive index of the water. So what should be the correct answer? बच्चा बता दीजिए आप, क्या आंसर होना चाहिए इसका? Last 22 seconds, last 5 second बच्चे, what should be the correct answer? Okay बच्चे, यहां पर अगर आप आंसर नहीं दोगे तो ज्यादा बेटर होगा बच्चा, आंसर यहाँ ना यहाँ पे नहीं दे बिल्कुल। मैथ वर्क, देव खत्री, विभाकर जोशी, हैच शो, लोअर गेवन, जो भी स्टूडेंट है बच्चे, आंसर यहाँ नहीं दे, आंसर यहाँ नहीं दे बेटा, है ना। And of course option number C, यानी कि C for career point is the correct answer, और 44 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट दिया है। प्रेजेंटली 70 स्टूडेंट प्ले कर रहे हैं बच्चे ना, 70 स्टूडेंट का आंसर आया है, 44 ने करेक्ट आंसर दिया है। वेरी गुड, एक्सीलेंट। अब चलते हैं लीडर बोर्ड पर, अभी पता लग जाएगा किसने सबसे पहले आंसर दिया है और किसने सही आंसर दिया है। और यहां पे जैसा कि मुझे पता था, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट ने क्वेश्चन को देख लिया था और उनका जो आंसर है वो भी करेक्ट है। अगर आप देखोगे तो अभिजीत और दिव्या द बेस्ट अंडर डॉग है ना, इन दोनों ने फास्टेस्ट आंसर दिया है, अभिजीत ने और दिव्या ने। नंबर 3 पर सक्षम है, अनन्या फोर्थ पर, आयुष, देव खत्री, अभिनव शर्मा, लवन्या, आदित्य शर्मा और नवदीप। यह हमारे टॉप टेन स्टूडेंट है। और यहाँ पर जो स्टूडेंट है अनन्या बहुत ही बेहतरीन अच्छी बढ़िया स्टूडेंट है, बहुत बढ़िया बच्चे। लेकिन अभी तो अभिजीत और दिव्या ने फास्टेस्ट आंसर दिया है। वेरी गुड, एक्सीलेंट बच्चे, है ना, बहुत बढ़िया। Now let's see the next question and the question is SI unit of power of a lens. बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है बच्चे, और एसआई यूनिट की बात की गई है तो सभी को जल्दी से करेक्ट आंसर देना है। बिल्कुल हम बहुत फास्ट चलने वाले हैं। और आज की जो मेंटी है मैं आपको एक बार वापस से रिमाइंड करवा देता हूं बच्चे, जो मेंटी आज की है ये मेंटी होगी हमारे एनटी, एनसीईआरटी पर बेस्ड, यानी कि जो बोर्ड में एमसीक्यूज आने वाले हैं उसी से रिलेटेड। यहाँ पर मैंने एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चंस को लिया है, है ना, तो आप समझ गए होंगे, आपको हिंट मिल गया एक। टाइम सब बच्चे, ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे करेक्ट था और 55 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। आउट ऑफ 71 55 का करेक्ट है बच्चे। फिर भी ऑप्शन नंबर वन को, टू को, थ्री को भी आंसर ऑप्शन मिल गया, पर मुझे पता नहीं बच्चे मतलब ऐसा करते क्यों आप, है ना, या तो हो सकता है आप मेरे मजे ले रहे हो, क्योंकि यहाँ पर ऑप्शन वन, ऑप्शन टू और ऑप्शन थ्री इस तरीके के ऑप्शन थे, ये तो हो ही नहीं सकता। और बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था बच्चे, तो dioptre is the correct answer. और मैं आपको बता रहा हूँ बच्चे, इस बार ये आ सकता है क्वेश्चन बोर्ड में भी, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है लेकिन आते हैं इस टाइप के ना। विभाकर जोशी, दिशांत कुमार, नवदीप, शशांक कुमार बच्चे, एवरीवन वेरी गुड, बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट। और जो स्टूडेंट यहाँ पर नए हैं वो भी मेंटी को ज्वाइन कर सकते हैं। मेंटी को ज्वाइन करने के लिए बच्चा आपको कोड यूज करना होगा। सबसे पहले आपको जाना है W W dot Menti dot com पर, कोड भी आपको यूज करना है one two double six four five four, ठीक है। तो निहायत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, dioptre is the correct answer. अब देख लेते हैं लीडर बोर्ड की कंडीशन क्या रहने वाली है। और मुझे लग रहा है इस बार लीडर बोर्ड में कोई ज्यादा चेंजेस नहीं आएंगे, क्योंकि सभी स्टूडेंट ने बहुत ही फास्ट आंसर दिया है। और अगेन यहाँ पर वही नंबर वन पर अभिजीत ही है, नंबर टू पर दिव्या है, नंबर थ्री पर अनन्या, आदित्य, आयुष, अभिनव शर्मा, लवन्या, हार्दिक, हार्दिक भी आ गया यहाँ पर, सात्विक गिरी, वेरी गुड सात्विक, बहुत बढ़िया, और नवदीप, एक्सीलेंट सात्विक। इस बार सात्विक और हार्दिक दोनों ने एंट्री ले ली है, वेरी गुड बच्चे, बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट। लेकिन इस बार थ्री, थ्री पर्सन है टॉप टेन में जिन्होंने फास्टेस्ट आंसर दिया है। टॉप थ्री में टेन है, सॉरी टॉप टेन में थ्री स्टूडेंट है जिन्होंने फास्टेस्ट आंसर दिया है, अभिजीत ने, दिव्या ने और आदित्य शर्मा ने। वेरी गुड बच्चे, एक्सीलेंट। विभाकर जोशी बोल रहे हैं मैं थर्टी पर हूँ, मैथ होमवर्क ने कहा है मैं ट्वेंटी नाइन पर हूँ। बिल्कुल बच्चे फास्ट ही चलेंगे, डोंट वरी है ना, हम फास्ट ही चलने वाले हैं। Now let's see the next question and that is the question number three. So get ready, okay fine. And the question is A 10 centimeter tall object is placed perpendicular to the principal axis of a convex lens of focal length 20 centimeter, object distance is 60 centimeter, the size of the image formed is. बच्चे न्यूमेरिकल है तो आपके पास एनफ टाइम है 30 सेकंड, 30 सेकंड में इस न्यूमेरिकल को आप सोल्व कर सकते हो, है ना, इजीली कर लोगे बच्चे, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो what will be the correct answer, क्या होना चाहिए आंसर इसका, आप देखिए अपनी Menti डॉट कॉम वेबसाइट पर और वहां पे मार्क कर दीजिए बच्चे, click. Last 1 second and time सब बच्चे। और यहां पर ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट था, 30 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट दिया है, ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट था और 30 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। हम देख लेते हैं इसको करना कैसे था वैसे, हालांकि न्यूमेरिकल पोर्शन का क्वेश्चन है तो आप कर सकते थे। Okay, this one is the question. और क्वेश्चन में कहा गया है कि 10 सेंटीमीटर का ऑब्जेक्ट है तो हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट आपको गिवन है, it is the 10 centimetre. फिर आपसे कहा गया है which is placed perpendicular to the principal axis of the convex lens, focal length 20। तो कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ पॉजिटिव होती है, इट इज द 20 सेंटीमीटर। अगर हम बात करें यहाँ पर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस की विच इज 60 सेंटीमीटर, यू आपको लेना है बच्चे 60, लेकिन ये नेगेटिव होगा minus 60 centimetre. So the image formed is, तो आपको बताना है height of the, the size of the image. तो आप सिर्फ सबसे पहले, सबसे पहले आप मैग्नीफिकेशन फाइंड आउट कर लीजिए। So 1 upon F equals to 1 upon V minus 1 upon U. यहां से आप 1 अपॉन वी को फाइंड आउट कीजिए which is equal to the 1 upon F plus 1 upon U. और 1 अपॉन एफ की बात करें बच्चे, so 1 upon V will be equal to 1 upon F, 1 upon F which is the 20 minus 1 upon U which is the 60। तो आपको एलसीएम ले लेना है, डेट इज द 60, यहाँ पर ये 3 टाइम्स, यहाँ पर ये 1 time, that is the six, uh, 2 upon 60। तो वी बच्चे यहाँ पर होगा प्लस 30 सेंटीमीटर। आपको लेंस फॉर्मूला यूज करके 30 सेंटीमीटर यानी कि वी की वैल्यू को फाइंड आउट कर लेना है और फिर मैग्निफिकेशन फाइंड आउट कर लेना। Magnification is V upon U, तो वी यहाँ पर 30 है और यू आपके पास ऑलरेडी है विच इज द 60, तो यहाँ पर 1/2 आएगा। ओके, और 1/2 अगर मैग्निफिकेशन है, हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट आपको 10 सेंटीमीटर गिवन है, तो हाइट ऑफ द इमेज कितना होगा, हाइट ऑफ द इमेज इस केस में होने वाला है, height of the image will be equal to the magnification into height of the object which is the 1/2, 1/2 into 10, that is the 5 centimeter. So 5 centimeter is the correct answer. तो ऑप्शन नंबर बी में था, so that the option number B is the correct answer बच्चे। और काफी स्टूडेंट का बिल्कुल करेक्ट आंसर है, बहुत बढ़िया, 30 स्टूडेंट का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब इस बार देखते हैं क्या रहने वाला है। तो लेट्स सी लीडर बोर्ड, और मुझे लग रहा है शायद इस बार लीडर बोर्ड में थोड़े से चेंजेस आ जाएं, है ना।
यस, जैसे कि मैंने कहा था बिल्कुल नवदीप पहुंच गया बच्चा टॉप पर, Navdeep is on top. Number 2 पर है सूल राइटर दिशा, आ, आ, दिशा जो है यहाँ पर नंबर 2 पर है, फास्टेस्ट आंसर दिया है दिशा ने, वेरी गुड बच्चे। नंबर 3 पर आस्था है, Dishant Saini, Gaurav from the Lord Salwar, Praveen Kerala NTSE, मतलब यहाँ पर आ गई है बीना डैम, है ना, मतलब one of the my favourite student again. तो प्रवीण केरला भी यहाँ पर है, अभिजीत आ गए हैं, आयुष आ गए हैं, संचित 9th ग्रेडर एंड आयुष, ठीक है। तो ये हमारे टॉप 10 स्टूडेंट हैं। और जो हमारे लास्ट में टॉप 10 स्टूडेंट है, यहाँ पर तो काफी कुछ चेंज हो गया बच्चे। जैस्मिन दीदी but common sense is not the, बच्चे इस टाइप के मैसेज यहाँ ना करें ना, बिल्कुल। Sir what is the student of the year of the CP, तो बच्चे वो कल आपको पता लगेगा ना, ये एक तरीके से सरप्राइज है, वो सरप्राइज हम कल ही रिवील करेंगे जब आप स्टूडेंट ऑफ द ईयर की मेंटी को ज्वाइन करोगे। बिल्कुल बच्चे ना, कल आपके लिए सरप्राइज है, सरप्राइज मेंटी कल आपके लिए वापस से है। वो सरप्राइज मेंटी आपको कब मिलेगी बच्चे, जब आप स्टूडेंट ऑफ द ईयर को ज्वाइन कर लोगे तब, है ना। स्टूडेंट ऑफ द ईयर की मेंटी को आप ज्वाइन करोगे तब आपको सरप्राइज रिवील होने वाला है वहां पे। ओके बच्चे, वेरी गुड दीपांशु अग्रवाल, बहुत बढ़िया। दीपांशु ने यहाँ पर एक ट्रिक भी यूज कर ली है, बहुत अच्छे बच्चे, बहुत बढ़िया। दिशांत कुमार, अच्छा आप फोर्थ पर हो दिशांत, वेरी गुड बच्चे। और आस्था कुमारी है यहाँ पे थर्ड पर, बहुत बढ़िया। बिल्कुल बच्चे, कल प्राइज है या नहीं है सातवीं गिरी वो आपको कल ही पता लगेगा ना। कल की जो मेंटी है स्टूडेंट ऑफ द ईयर वो आपको ज्वाइन करनी होगी, तभी आपको प्राइज रिवील हो सकता है बच्चे, है ना। Which topic are important for the NTSE Bihar, बच्चे मैं आपको बता देता हूँ रेनू सुदान सबसे बढ़िया है, जितने भी पेपर्स हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं eCareerPoint लर्निंग ऐप पर, वहां पर आइए, career point NTSE चैनल पर आइए, Renu career point NTSE channel पर आइए बच्चे। जितने भी पेपर हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं सभी स्टेट्स के, उन पेपर पर जाइए, उन पेपर को आप एक बार एनालिसिस कर लीजिए, कर लीजिए। वही पेपर्स के क्वेश्चन मैं आपको गारंटी से कह रहा हूं बच्चे, उसी पेपर के क्वेश्चन बार बार रिपीट होकर आ रहे हैं, तो वही पेपर्स वही क्वेश्चंस वापस से बिहार में भी आने वाले हैं। Now let's see the next question, and the question is question number 4। Now get ready for the question number 4 बच्चे। And question is, When we look into a plane mirror, we see our image which is virtual and erect. The final image formed by our eye lenses. Real erect, virtual and erect, real and inverted, virtual and erect. So what is the correct answer?
Yes, so option number 1 यहाँ पे करेक्ट था बच्चे, है ना। रियल एंड हम देख लेते हैं इस बार लीडर बोर्ड में क्या कंडीशन रहने वाली है। आई थिंक मुझे लग रहा है इस बार लीडर बोर्ड में कंडीशन चेंज हो सकती है कि 24 स्टूडेंट ने तो रॉन्ग आंसर कर दिया है, 9 स्टूडेंट का करेक्ट आंसर ओनली, 19 का भी यहाँ पर मतलब काफी सारे स्टूडेंट का आंसर रॉन्ग हो गया है। Now let's see leader board की कंडीशन क्या रहेगी। बिल्कुल बच्चे है ना, लीडर बोर्ड देख लें, लीडर बोर्ड की कंडीशन क्या रहने वाली है। और इस बार लीडर बोर्ड में काफी स्टूडेंट का रॉन्ग हो गया बच्चे, बिल्कुल है ना, बहुत सारे स्टूडेंट का इस बार रॉन्ग हुआ है। और यस, दिशांत सैनी टॉप पर है बच्चे, इस बार दिशांत सैनी टॉप पर है, आयुष है नंबर 2 पर, विभाकर है नंबर 3 पर, आ, जिन्होंने फास्टेस्ट आंसर दिया है, आयुष, जैस्मीन, पापा जी, नवदीप, सूल राइटर, दिशा, आस्था और गौरव फ्रॉम लोअर सलवर। बिल्कुल यस बच्चे, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट रहेगा, बिल्कुल है ना। सी होगा बच्चे, देख लेंगे सी भी, डोंट वरी ना। नीरज कुमार, संचित, अश्विन पांडे, एवरीवन बच्चे, बिल्कुल है ना। यस, आई थिंक चेक कर लेंगे बच्चे, डोंट वरी। हम पहले नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Now let's see the next question, that is the question number 5, and the question is, an object is placed beyond the center of curvature of a convex lens, the image formed will be diminished, virtual and erect, diminished, real and inverted, enlarged, virtual and erect, enlarged, real and inverted. Object is placed beyond the center of curvature of a convex lens. तो सेंटर ऑफ कर्वेचर के बियॉन्ड प्लेस्ड है कॉन्वेक्स लेंस है बच्चे। The image formed will be, last 10 second. Yes, तो what should the correct answer? Okay fine. इस बार 35 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, वेरी गुड बच्चे, बहुत बढ़िया। सिंपल सा क्वेश्चन था, ऑब्जेक्ट जो है वो प्लेस्ड है beyond the centre of curvature, और अगर object beyond the centre of curvature placed होता है तो उसकी जो इमेज फॉर्म होती है it is between the F and C, other side पर, है ना। तो वो इमेज जो फॉर्म होती है डिमिनिश्ड होती है स्मॉल साइज की, और रियल होती है, इन्वर्टेड होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो था that is the correct answer. और यहाँ पर 35 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया बच्चे, very good. Now let's see the next question, and the question is, अच्छा पहले आप लीडर बोर्ड देख लेता हूँ, मैं हमेशा भूल जाता हूँ लीडर बोर्ड आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो लीडर बोर्ड भी देख लेते हैं बच्चे, बिल्कुल है ना, लीडर बोर्ड भी देख लेते हैं।
बिल्कुल। सो, इस बार विभाकर टॉप पर है, आयुष जो है वो नंबर 2 पर है, आयुष अगेन नंबर 3 पर, 4 पर है पापा जी, I don't know who is पापा जी, एंड जैस्मिन पांडे, आस्था, दिशांत सैनी, प्रवीण करेला NTSE, संचित, और यहाँ पे है लास्ट में दिव्या द बेस्ट वो। ओके बच्चों, तो that is our top 10 student. Now let's see the next question, and that is the question number 6, and the question is the magnification of a real image formed by a concave mirror is 3 when the object is placed at 10 centimeter in front of it, the image is formed at. आपको बताना है इमेज कहां पर फॉर्म हुई है। Magnification of a real image formed by a concave mirror is 3 when the object is placed at 10 centimeter in front of it, the image is formed at. आपको बताना है इमेज कहां पे फॉर्म हुई है। 30 centimeter plus 15 centimeter minus 30 centimeter minus 50 centimeter. Options भी आपके पास है। तो what is the correct answer बच्चे? Yes, and last 2 seconds, time's up बच्चे, टाइम्स अप, टाइम्स अप। और यहाँ पर 25 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन 1 को भी इतने सारे, मतलब 22 स्टूडेंट ने ऑप्शन ए को चूज कर लिया। I don't know आपने ऑप्शन 1 को चूज क्यों किया। नीरज कुमार, नवदीप, यस बच्चे बोलिए नवदीप कहां पर होगा सी? संचित कुमार, संचित कुमार सिंह, कृष्णा, अरे बच्चे चेक कर लेंगे, डोंट वरी, है ना, हो सकता है मिस्टेक हो गई हो, बट डोंट वरी बच्चे चेक कर लेंगे, है ना, डोंट वरी, मैं कर दूंगा, सारे चेक करके दूंगा आपको, बिल्कुल, है ना। Wasim Chaudhary, thank you very much बच्चे, बिल्कुल। लवन्या राजन, दिव्या, आ, दिव्या अग्रवाल, ऋषि कश्यप, बच्चे बिल्कुल है ना फास्ट ही चल रहे हैं। ओके, सो यहां पर अगर हम देखें तो ऑप्शन नंबर सी जो है it will be the correct answer. 25 इसका, आ, 25 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। Now let's see the leader board. मुझे लग रहा है इस बार लीडर बोर्ड में शायद कुछ चेंजेस आ जाएं। यस, बिल्कुल वही हुआ है। और अगेन यहाँ पर जैस्मिन पांडे जो है बिलीव इन योरसेल्फ वो टॉप पर है, नंबर 2 पर आस्था है, प्रवीण करेला NTSE नंबर 3 पर पहुंच गए हैं, दीपांशु, विभाकर, आयुष और अगेन आयुष, पापाजी, दिशांत सैनी और तुषारकांत। तुषारकांत ने इस बार फास्टेस्ट आंसर दिया। वेरी गुड बच्चे, बहुत बढ़िया।
बिल्कुल बच्चे ए ही होगा, ए नहीं सी होगा बच्चे, मैग्निफिकेशन नेगेटिव है ना, तो M equals to minus V upon U आपको अप्लाई करना है। मैं बता देता हूं आपको किस तरीके से करना था क्वेश्चंस को, don't worry. Okay, this one is the question. अगर हम यहाँ पे देखें तो क्वेश्चन में मेंशन है a real image form by concave mirror. तो बच्चे यहाँ पर मिरर है तो मैग्निफिकेशन होता है minus V upon U. Okay, so बस आप, आपको वैल्यू प्लस कर देनी है। एम यहाँ पर नेगेटिव होगा minus three, so minus three equals to minus V आपको फाइंड आउट करना है, यू आपको गिवन है, विच इज द यू आपको गिवन है, that is the ten cent, ten centimetre, आपको माइनस टेन आपको लेना है, that is the minus thirty. तो minus thirty is the correct answer, option number C correct होगा बच्चे, है ना। बिल्कुल, आई होप अब आपको क्लियर हो गया होगा। मिरर है तो magnification formula minus V upon U होता है और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस भी नेगेटिव होगी, तो माइनस थर्टी यानी कि option number C is the correct answer. Okay बच्चे, now let's see the next question. Here is a question number 7 and the question is, बिल्कुल है ना संचित, मिरर है बच्चे। So now let's see the next question and the question is an object whose image is formed at infinity in case of convex mirror is placed. आपको बताना है ऑब्जेक्ट कहां पर प्लेस्ड है। बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन है बच्चे ये, थोड़ा सा आपको पेशेंस रखकर आंसर देना है इसका, है ना। बिल्कुल नीरज कुमार इस टाइप के वर्ड यहां पर यूज ना करें, बिल्कुल नीरज कुमार आप जो भी हो बच्चे, है ना, बिल्कुल आप अच्छी अच्छा किसी को कहे तो ताकि सामने वाले भी आपके लिए कुछ अच्छा सोच सके, तो अच्छा ही आपको कहना है सभी के लिए ना, बिल्कुल। तो लास्ट बच्चे ऑप्शन नंबर 4 यहाँ पे करेक्ट था, बिल्कुल, और 28 स्टूडेंट ने रॉन्ग आंसर दिया है बच्चे। मैंने यही कहा था आपसे, बिल्कुल है ना, मैंने आपसे पहले भी कहा था क्वेश्चंस को एक बार देख लीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ओनली 8 स्टूडेंट ने करेक्ट आंसर दिया है और इस बार क्वेश्चन में बहुत कुछ चेंज होने वाला है, लीडर बोर्ड में बहुत कुछ चेंज हो जाएगा। क्वेश्चन में साफ साफ कहा गया है object whose image is formed at infinity in case of convex mirror. बच्चे कॉन्वेक्स मिरर में आप कभी भी इमेज को इन्फिनिटी पे फॉर्म नहीं कर सकते। कॉन्वेक्स मिरर में इमेज हमेशा बिटवीन फोकस एंड पोल ही फॉर्म होती है, तो कॉन्वेक्स मिरर में इन्फिनिटी पे कैसे प्लेस्ड हो जाएगा? कॉन्वेक्स मिरर में तो इमेज हमेशा बिटवीन पोल एंड फोकस ही प्लेस्ड होती है, चाहे ऑब्जेक्ट को आप कहीं भी प्लेस करें, है ना। बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये। सो, यहां पर आंसर होगा नन ऑफ द अबव, ऐसा कभी भी पॉसिबल नहीं है, कभी कभी नन ऑफ द अबव भी आंसर आ जाते हैं, बिल्कुल है ना। तो अच्छा क्वेश्चन था ये, और इस बार इस, इस तरीके के जो क्वेश्चन है इनकी प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए आपको, ठीक है बच्चे। ट्रिकी क्वेश्चन है, वेरी गुड, मैथ होमवर्क का बिल्कुल सही आंसर है, सही कमेंट दिया कि सर ट्रिकी क्वेश्चन है।
सो स्टूडेंट जो यहाँ पर नए हैं वो भी मेंटी को ज्वाइन कर सकते हैं। मेंटी को ज्वाइन करने के लिए आपको जाना होगा www.menti.com पर। और जो स्टूडेंट यहाँ पर फर्स्ट टाइम आए हैं बच्चे session को लाइक जरूर करें। Okay, so now let's see the next question and the question is, अच्छा मैं भूल जाता हूँ बार बार लीडर बोर्ड भी आएगा ना, और बिल्कुल इस बार लीडर बोर्ड पे काफी कुछ चेंजेस आने वाले हैं। इस बार लीडर बोर्ड पूरा चेंज हो जाएगा मुझे लग गया बिल्कुल। दीपांशु अग्रवाल टॉप पर है, जैस्मिन वापस से पहुंच गई नंबर टू पर, आस्था, प्रवीण केरला, गौरव फास्टेस्ट आंसर दिया है, विभाकर, सक्षम, फॉर नीट, आयुष और अगेन आयुष और पापा जी है ना, मतलब यहाँ पर आयुष और आयुष और ये पापा जी। Who is पापा जी here? Type your name here बच्चे। Who is पापा जी on in the Menti, on the Menti. Tushar Kant sir, I am from twelfth. अच्छा आप ट्वेल्थ रैंक पर हो बच्चे। ओके, दिशांत कुमार इलेवेंथ पर हैं, अरविंद कुमार क्लासेस भी ट्वेल्थ पर है। तो बच्चे जो यहाँ पर सी क्यों होगा यार बच्चे, मैंने अभी आपको बताया ना सी क्यों होगा, अभी मैंने आपको बताया है। देखो बच्चे यहाँ पर लिखा हुआ है कॉन्वेक्स मिरर। कॉन्वेक्स मिरर के अंदर कभी भी इमेजेस इन्फिनिटी पे फॉर्म नहीं होती है। कॉन्वेक्स मिरर में इमेजेस हमेशा पोल एंड फोकस के मिड में ही फॉर्म होती है। तो वो कोई सा भी केस नहीं हो सकता जहां पर इमेज इन्फिनिटी पे फॉर्म हो जाए। तो ये सारे ही केसेस फॉल्स है, इट नेवर पॉसिबल। तो none of the above answer आएगा, ऐसा पॉसिबल होता ही नहीं कभी। ठीक है बच्चे, सो आई होप अब आपको क्लियर हो गया होगा। लीडर बोर्ड में दीपांशु अग्रवाल टॉप पर है। Now let's see the next question and the question is question number 18। अभी हम यहाँ पे 62 स्टूडेंट के साथ प्ले कर रहे हैं बच्चे, and the question is mirrors used in vehicles headlight are concave mirror, convex mirror, plane mirror, and spherical mirror. बच्चे हेडलाइट के बारे में कहा गया है ना, सो इस टाइप का क्वेश्चन, ये क्वेश्चन मैंने एक बार पहले भी लिया था मेंटी में जो रॉन्ग हो गया था बच्चे ना। सो इस बार ये आंसर आपको बिल्कुल करेक्ट देना है। आई होप अब आपको क्लियर हो गया होगा। Mirror used in vehicles headlight are, कौन सा मिरर आप हेडलाइट में यूज करते हो? वेरी गुड बच्चे, option number one is the correct answer, concave mirror. और यहाँ पे 34 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, बिल्कुल है ना। अब इस क्वेश्चन को आप कह सकते हो, आप जो भी कहते हो ए होगा, बिल्कुल है ना। मैथ वर्क बी नहीं होगा बच्चे, ए होगा। कॉन्केव मिरर को हम हेडलाइट में यूज करते हैं, जबकि कॉन्वेक्स मिरर को हम यूज करते हैं रियर व्यू मिरर के अंदर। तो व्हीकल्स में दोनों ही मिरर यूज होते हैं, और प्लेन मिरर को हम यूज करते हैं for our uh, to view our images. Okay, so option number 1 is the correct answer. 34 student ने बिल्कुल करेक्ट दिया है। ऑप्शन नंबर 2 को 25 स्टूडेंट ने, मुझे नहीं पता ऑप्शन नंबर 2 को आपने चूज क्यों किया है। 25 एंड 27 स्टूडेंट का आंसर रॉन्ग है। Now let's see the leader board. और हो सकता है क्योंकि 25 स्टूडेंट ने रॉन्ग आंसर दिया है तो हो सकता है टॉप 10 में से कोई स्टूडेंट हो जिन्होंने रॉन्ग दे दिया हो। नहीं, टॉप 10 में सबने सही दिया है, टॉप 10 के स्टूडेंट सभी सही है। वेरी गुड बच्चे। लेकिन इस बार डॉक्टर सेंटीपीड है ना, ये हमारी न्यू एंट्री है। वेरी गुड बच्चे, ब्रिलियंट, एक्सीलेंट, बहुत बढ़िया। डॉक्टर सेंटीपीड जो है, जो भी है, ये हमारी न्यू एंट्री है। अभिजीत ने फास्टेस्ट आंसर दिया है और टॉप पर अभी भी दीपांशु ही है। दीपांशु, जैस्मीन, आस्था, प्रवीण केरला NTSE, विभाकर, पापा जी, दिशांत, कशिश, वेरी गुड कशिश, और अभिजीत एंड डॉक्टर सेंटीपीड। तो ये हमारे टॉप 10 के स्टूडेंट है बच्चे। Now let's see the next question. That is a question number 9 and question is a plane mirror produces a magnification of. आपको बताना है प्लेन मिरर कितना मैग्निफिकेशन प्रोड्यूस करता है। 0, इन्फिनिटी, प्लस वन, माइनस वन। तो बच्चे प्लेन मिरर का आपको पता होना चाहिए ना, प्लेन मिरर की जो प्रॉपर्टीज होती है इमेज फॉर्म करने की वो आपको पता होगी तो ये आंसर भी आपका हो जाएगा। हलवा क्वेश्चन है विभाकर जोशी, बच्चे देख लेंगे। हर्षित राज का answer most of the student यहाँ पर सी कह रहे हैं, कुछ बी कह रहे हैं, कुछ इन्फिनिटी कह रहे हैं। बच्चे यहाँ पर आंसर ना दे, यहाँ पे आंसर ना दे बच्चे, ज्यादा बढ़िया रहेगा। और 31 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, 31 स्टूडेंट का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। वेरी गुड बच्चे। कृष्णा अग्रवाल रोंग क्यों हो गया बच्चे, क्यों हो गया आपका रोंग? हाँ आयुष, आयुष वहां पे बोला गया था D is the correct answer नहीं होगा। आयुष वहां पे कहा गया था हेडलाइट में कौन सा यूज होता है, तो हेडलाइट के लिए बच्चे कॉनकेव मिरर आपको आंसर देना था। ओके, मुन्ना दुबे का आंसर करेक्ट है, अब देख लेते हैं। जैस्मिन पांडे का भी राइट है। So option number 2 is the correct answer बच्चे, और 31 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। हम चलते हैं लीडर बोर्ड पर। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था ये क्वेश्चन टफ नहीं था। इस क्वेश्चन में सिर्फ ये कहा गया है कि प्लेन मिरर किस तरीके की इमेजेस फॉर्म करता है। तो जो प्लेन मिरर होते हैं हमेशा वर्चुअल इमेज फॉर्म करते हैं और सेम साइज की, तो सेम साइज की इमेज फॉर्म होगी तो मैग्निफिकेशन 1 है और वर्चुअल है इसलिए मैग्निफिकेशन यहाँ पर प्लस होगा, तो प्लस 1 is the correct answer. अब लीडर बोर्ड पे चलते हैं बच्चे, हो सकता है लीडर बोर्ड में कुछ चेंजेस आ जाए, बाकी मुझे ज्यादा चेंजेस लगने की उम्मीद नहीं है। फिर भी अगर किसी का रॉन्ग हो गया हो, जैसा कि मुझे पता था ज्यादा चेंजेस नहीं है लीडर बोर्ड में। और दीपांशु अग्रवाल नंबर 1 पर, जैस्मिन नंबर टू पर, आस्था नंबर थ्री पर। दीपांशु और जैस्मिन के बीच में अगर हम देखें पॉइंट्स का जो मार्जिनल डिफरेंस है ओनली 200 पॉइंट्स का डिफरेंस है, यानी कि less than one question, less than one question है बच्चे। नंबर थ्री पर आस्था, नंबर फोर पर प्रवीण केरला, विभाकर, पापा जी, अभिजीत, डॉक्टर सेंटीपीडी, सक्षम और आयुष। आयुष इस बार आई थिंक नई एंट्री है, Ayush R G N V. So Ayush very good बच्चे, बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट, वेरी गुड, ओके। और जो स्टूडेंट नेक्स्ट इलेवन से ट्वेंटी में है उनको भी पेनिक नहीं होना है बच्चे, बस ही कोई ना कोई सा एक आंसर बहुत ही फास्टेस्ट वे में कर देना है, सही करना है और थोड़ा सा फास्ट दे देना है आंसर। जैसे आप आंसर को फास्ट दोगे ना, आप भी टॉप टेन में इजीली आ जाओगे। ओके बच्चे, सो जो स्टूडेंट यहाँ पर नए हैं वो session को लाइक जरूर करें, career point चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और session को शेयर भी करें अपने फ्रेंड के साथ। बिल्कुल बच्चे ना, सो चलते हैं now let's see the next question and the question is according to the law of reflection. यहां पर रिफ्लेक्शन की बात की गई है बच्चे, तो according to the law of reflection tan I equal to tan R, sin I equal to sin R, sin I upon sin R equals to constant और angle I equal to angle R. तो क्या आंसर होना चाहिए यहाँ पे? रिफ्लेक्शन की बात की गई है, रिफ्लेक्शन। लास्ट टेन सेकेंड्स। यार मुझे ये समझ भी नहीं आ रहा है कि मतलब इतना सिंपल क्वेश्चन, इतना सिंपल सा क्वेश्चन था, उसको भी आपने रॉन्ग कर दिया। क्यों भाई, क्या हो गया इस क्वेश्चन में? ऐसा क्या पूछ लिया मैंने? Angle I equal to angle R होता, यही तो पूछा था। मतलब ओ my God यार, मतलब प्रवीण भी हंस रहा है, मतलब है ना, मुझे भी हँसी आ रही है यार, क्या करा आपने ये, ऐसा क्या पूछ लिया मैंने क्वेश्चन में? यही तो पूछा कि लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन क्या कहता है। लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन कहता है angle I equal to angle R होता है और ये ऑप्शन नंबर डी में मेंशन है। तो यहाँ पर sine I upon sine R equal to constant, ये तो लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन है, रिफ्रैक्शन। मुझे पता था आप ऐसा ही ऐसा ही कुछ करने वाले हो। मतलब लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन नहीं पूछा है बच्चे, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन पूछा था यार। मैंने कई बार कहा कि रिफ्लेक्शन है, रिफ्लेक्शन है, तो angle I equal to angle R होगा, ये आपको मार्क करना था। मतलब इतना सिंपल सा क्वेश्चन भी आप नहीं कर पा रहे हो यार, ये तो मतलब बड़ी मतलब है ना, मेरी उम्मीद है यहाँ से टूटने लग गई है कि यार मैं किस स्टूडेंट को पढ़ा रहा हूँ, मेरे स्टूडेंट क्या कर रहे हैं, है ना।
ये हलवा जो बच्चा यहाँ पर बोल रहा था हलवा है हलवा है, बच्चे ये हलवा नहीं है, है ना, ये तो मतलब ही आप बहुत तीखी मिर्ची निकली ऐसा लग रहा है मुझे ना, सबको मिर्च आने वाली, मिर्ची लगने वाली है और आना पानी आने वाला आपके आंखों के आंखों से। तो बच्चा आप देखेंगे इस बार लीडर बोर्ड की कंडीशन क्या रहेगी। इस बार तो लीडर बोर्ड में बहुत सारे स्टूडेंट बाहर होने वाले हैं। Let's see the leader board. देखो ये है वो हरी अप मोड वाले स्टूडेंट, यही है वो हरी अप मोड वाले स्टूडेंट जिनको सिर्फ आंसर देने की जल्दी रहती है, ये नहीं कि हम एनालिसिस भी कर ले एक बार क्या होने वाला है। आस्था वेरी गुड बच्चे, वेरी गुड, एक्सीलेंट। आस्था एक अच्छी स्टूडेंट है जिन्होंने क्वेश्चन को रीड भी किया है और प्रॉपरली फास्टेस्ट आंसर भी दिया है। ओके, तो आस्था नंबर टू पे प्रवीण पहुंच गए हैं, जैसे कि मुझे उम्मीद थी, प्रवीण टॉप पर जाते जा रहे हैं। नंबर थ्री पर विभाकर, दीपांशु अग्रवाल, जैस्मिन पांडे, आयुष और ये पापा जी। यहाँ पर कौन है पापा जी यार, ये नाम तो बताओ कौन है ना। आशीष रंजन, अभिजीत और डॉक्टर सैंटिफिक, ये हमारे टॉप टेन के स्टूडेंट हैं। बहुत बढ़िया बच्चे, सब अच्छा कर रहे हैं। लेकिन मैं हमेशा कहता हूँ फास्टेस्ट आंसर जरूर दे, लेकिन थोड़ा सा उसको रीड कर ले क्वेश्चन को ना, क्वेश्चन आपका रीड हो जाए, आपकी माइंड की कैलकुलेशन कंप्लीट हो जाना चाहिए, उसके बाद आपकी फिंगर्स काम करना लगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है, स्पेशल बिल्कुल बच्चे, जैस्मिन पांडे, उत्कर्ष, साइबर वॉरियर्स बच्चे, ये उत्कर्ष, ये सारे के सारे वो क्वेश्चंस हैं जो आपके बोर्ड में आने वाले हैं, बिल्कुल बोर्ड में आने वाले हैं वही क्वेश्चन है। तो इस बार तो आप सभी को पता है बोर्ड का जो पैटर्न है वो भी चेंज हो गया है, तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे और अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे तो उनके आंसर भी आपको इसी तरीके से देने हैं, लेकिन करेक्ट देना है, वहां पे, वहां पे रॉन्ग नहीं होना है। Now let's see the next question, and the question is absolutely refractive index of a substances is. See यहाँ पर स्पीड ऑफ light है, आपको बताना है एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला कौन सा है। यस, तो बच्चे इस बार थोड़ा सा पेशेंस रख के आंसर दीजिएगा, पेशेंसली आंसर दे। टाइम्स ऑफ बच्चे, और वेरी गुड, 42 स्टूडेंट का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन बहुत सिंपल सा था। क्वेश्चन में सिर्फ ये पूछा गया है एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला होता है it is the speed of light in vacuum upon speed of light in the given medium. तो अगर हम ऑप्शन देखें तो कौन सा ऑप्शन होगा, ये तो बिल्कुल भी नहीं होगा। Option number B is the correct answer, क्योंकि यहाँ पर गिवन है C upon speed of light in the given medium. Option number C भी नहीं होगा, और ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा, वाटर का तो कहीं से कहीं तक कोई रिलेशनशिप होता ही नहीं है। तो option number B is the correct answer. और यहाँ पे 42 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट दिया है, तो यो ही ना बात है ना, फोर बिल्कुल 44 स्टूडेंट का बिल्कुल करेक्ट है, 42 स्टूडेंट का। तो बच्चे this one is the good answer, इस तरीके का आंसर होना चाहिए। यहाँ पे 21 स्टूडेंट है, पता नहीं यहाँ पर भी, मतलब ये जो रेशियो है 42 21, अगर हम देखें ना बच्चे तो 150% स्टूडेंट ने ऑप्शन नंबर 1 को चूज कर लिया। जितने टोटल करेक्ट थे उसमें से फोर्टी वन, 21 स्टूडेंट ने, 50% स्टूडेंट ने ऑप्शन ए को चूज किया है। अब मुझे ये नहीं पता ऑप्शन नंबर ए को चूज क्यों किया है, क्योंकि वहां पर लिखा हुआ था C upon, upon speed of light in the vacuum. Speed of light in the vacuum क्यों होगा बच्चे, सी तो होगी speed of light already vacuum में ही है यार वहां पे, तो सी अपॉन सी है तो वो तो 1 हो जाएगा। तो हमेशा स्पीड ऑफ लाइट 1 थोड़ी होती है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1 थोड़ी होता है हमेशा बच्चे। Option number B is the correct answer. मुझे लग रहा है इस बार भी शायद कुछ बच्चे हरी अप मोड में रॉन्ग आंसर दे गए, तो हो सकता है लीडर बोर्ड पे कुछ चेंजेस आ जाएं। तो लीडर बोर्ड देख लेते हैं बच्चे, लीडर बोर्ड पे अब कौन आने वाला है। तो स्टूडेंट जो यहाँ पर नए हैं बच्चे, session को लाइक जरूर करें यार, है ना, session को लाइक भी करना है और session को अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी करना है। तो लाइक और शेयर दोनों होने चाहिए। मैं तो हमेशा ये कहता हूं कि sharing is the only caring. अगर आप अपने टीचर की, हालांकि मेरी नहीं, किसी भी टीचर की अगर आप केयर करते हो ना, मेरी तो मत करो चाहे डजेंट मैटर, लेकिन दूसरे टीचर जो आपके हैं उनकी अगर आप केयर करते हो बच्चे, तो session को शेयर जरूर किया करो। बहुत मेहनत करते हैं टीचर आपके, है ना बच्चे, बिल्कुल। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो आस्था नंबर 1 पर है, प्रवीण जो है वो नंबर 2 पर है, दीपांशु नंबर 3 पर है, जैस्मिन नंबर 4 पर, विभाकर, आयुष, पापा जी, अभिजीत, आशीष रंजन और डॉक्टर सेंटीपीड। तो ये हमारी टॉप 10 की लिस्ट है, ठीक है बच्चे। यस, सुशांत कुमार गुप्ता, विभान, विभाकर जोशी, नवदीप, राशिद सैफी, राशिद सैफी लीडर बोर्ड पे आपकी भी नेम आ सकते हैं, उसके लिए आपको मेंटी को ज्वाइन करना होगा। अगर राशिद सैफी अगर आप मेंटी ज्वाइन करना चाहते हो तो बच्चे सबसे पहले आप जाइए W W dot Menti dot com पर, वहां पर आपको कोड एंटर करना है one two double six four five four, one two double six four five four, one two double six four five four, इस कोड को आप वहां पर एंटर कीजिए और आप भी मेंटी को ज्वाइन कर लोगे। और जब आप मेंटी को ज्वाइन कर लोगे तो आप भी मेंटी में आ सकते हो, बिल्कुल। So let's see the next question, and the question is, ओके, इस बार क्वेश्चन ही नहीं है ना, आई थिंक क्वेश्चन नहीं है। तो बच्चे डोंट वरी है ना, क्वेश्चन नहीं है तो किसी को कोई आंसर नहीं देना है, किसी को कोई आंसर रिप्लाई नहीं करना है ना, तो डोंट वरी। अच्छा आपने आंसर रिप्लाई भी कर दिया और ट्वेंटी का आंसर करेक्ट भी हो गया। बच्चे मैंने कहा था आपको आंसर रिप्लाई नहीं करना है, जब क्वेश्चन ही नहीं था तो आपने आंसर रिप्लाई कैसे कर दिया, है ना। इस बार तो क्वेश्चन ही नहीं था बिल्कुल। कभी कभी ऐसी टेक्निकल प्रॉब्लम हो जाती है बच्चे, ठीक है। तो अब क्या कर सकते हैं इसकी, तो टेक्निकल प्रॉब्लम का तो कुछ भी नहीं हो सकता, तो ये तो ग्लिचेस हैं। अब ग्लिचेस में जिसने ट्वेंटी आंसर दे दिया है अब तो बिल्कुल अब कुछ के, के, किया नहीं जा सकता। चीटिंग नहीं है बच्चे, देखो कभी कभी क्या होता है टेक्निकल प्रॉब्लम, बच्चे टेक्निकल प्रॉब्लम का कोई कुछ नहीं कर सकता ना, यहाँ तो ग्लिचेस हैं। तो आई थिंक यहाँ पर ऑप्शन कुछ प्रॉब्लम आ गई होगी जिसकी वजह से आंसर नहीं आ पाया, क्वेश्चन नहीं हो पाया। अब तो लीडर बोर्ड देखते हैं, लीडर बोर्ड में क्या रहने वाला है, है ना। लीडर बोर्ड की कंडीशन देखते हैं, what will happen in the leader board. तो लीडर बोर्ड में अगर हम देखें तो बिल्कुल हमारे जो टॉप टेनर थे, टॉप टेनर में से कुछ स्टूडेंट ने तो करेक्ट आंसर दे दिया, कुछ के रॉन्ग हो गए। तो जिनका आंसर बच्चे रॉन्ग हुआ है उनके लिए मैं हार्टली सॉरी, क्योंकि टेक्निकल प्रॉब्लम है बच्चे, तो ये मेरे साइड से भी नहीं है, है ना। अब स्किप इस बच्चे स्किप तो अब हो नहीं सकता क्योंकि ये एड हो चुका है, तो स्किप भी नहीं होगा। सो, अब बच्चे हालांकि कोई ज़्यादा चेंजेस आए नहीं है, है ना, ज़्यादा चेंजेस नहीं है लीडर बोर्ड में। आस्था ऑलरेडी टॉप पर थी, प्रवीण भी नंबर टू पर ही है, दीपांशु अग्रवाल, जैस्मिन, आयुष, विभाकर, अभिजीत, डॉक्टर सेंटीपीडी, पापाजोर, सात्विक गिरी। ठीक है बच्चे, तो इस बार सात्विक ने एंट्री ली है। Now let's see the next question and the question is question number thirteen बच्चे, it's a question number thirteen. When a ray of light travel from glass medium to an air medium, it bends towards the normal after refraction, always bends away from the normal after refraction, continues to go on the same path after refraction. Bending depends upon the angle of incidence. बच्चे एक अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में भी आपको विभाकर जोशी मैं आपसे ही कह रहा हूं बच्चे अच्छा क्वेश्चन है, इतना इजी भी नहीं है, एक बार एनालिसिस जरूर कर लेना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मैं अभी भी कह रहा हूं आपसे, एक बार क्वेश्चन को एनालिसिस जरूर कर लेना, ठीक है। हरी अप मोड में आंसर मत देना, बिल्कुल बच्चे ना, हरी अप मोड में आंसर, मैंने कहा था, मैंने कहा था बच्चे क्वेश्चन बहुत अच्छा है, बिल्कुल बच्चे ना, गलत होना था ये। यहां पर ओनली टू स्टूडेंट ने करेक्ट आंसर दिया, ओनली टू स्टूडेंट, हो गया ना रॉन्ग। मैंने आपसे कहा था बच्चे, संचित कुमार सिंह बच्चे मैंने कुछ नहीं किया ना, मैंने नहीं किया है। Option number four is the correct answer actually, option number two is not correct answer. मैं आपको क्वेश्चन बता देता हूं किस तरीके से करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर।
Yes, this is the question. When a ray of light travels from glass medium to an air medium, बच्चे इधर सुनिए, अगर light रेज जा रही है ग्लास से एयर में, अगर light रेज ग्लास से एयर में जाती है तो टू मेथड से जाने के, this one is the normal, light rays ऐसी भी जा सकती है, then it will bend away from the normal. अगर इस तरीके से जाती है, यहाँ पर एंगल ऑफ इंसिडेंस कुछ होता तो light रेज इस तरीके से बेंड हो जाती है, तब तो ऑप्शन नंबर टू करेक्ट हो जाता। लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है ऑलवेज बेंड। बच्चे ऑलवेज बेंड नहीं होती है क्योंकि may be possible light rays इस तरीके से एंट्री ले। अगर light रेज नॉर्मल के साथ एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो फॉर्म करती है तो उस केस में light rays without deviation bend हो जाती है। Light रेज विदाउट डेविएशन भी बेंड हो सकती है। तो ये किस पे डिपेंड करता है? It total depends on the bending, depends upon the angle of incidence. Okay, bending depends on the angle of incidence. तो बच्चा अब आप सभी को, आप सभी को इस चीज को एडमायर करना होगा कि आपने मिस्टेक की है, बिल्कुल है ना, क्योंकि 90 डिग्री पर परपेंडिकुलर जाती है, so it depend on the angle of incidence. तो यहाँ पे ऑलवेज वर्ड जो यूज हुआ है इसी वजह से always bends away from the normal after reflection. ये होगा बच्चे, जैसे कि मैंने आपको बताया है इस केस में हो सकता है, लेकिन हमेशा नहीं होगा। ठीक है संचित, विभाकर जोशी, आई थिंक ऋषि। तो बच्चे ट्रिकी क्वेश्चन थे, ऐसे दो तीन क्वेश्चन और हैं ट्रिकी, तो इसलिए मैं आपसे हमेशा कह रहा हूं कि मेंटी सिंपल है, बिल्कुल मेंटी सिंपल है, गेम चेंजिंग मेंटी। अच्छा राम लिखुले ने कह दिया गेम चेंजिंग मेंटी है सर। बस बच्चे ना क्वेश्चन ही आपको थोड़ा सा रीड करना होगा, क्वेश्चन रीड करने के बाद आपको आंसर देना है, उसके बाद आपके, आप अपना आपको कंसिडर कर सकते हो। ठीक है, now let's see the leader board. और मुझे लग रहा है इस बार लीडर बोर्ड में, अच्छा पहले मुझे ये बता दीजिए ऑप्शन नंबर टू किसने चूज किया था यहाँ पर? ऑप्शन नंबर टू को किसने चूज किया था? Who is here those chooses the option number two, option number four, sorry option number four को किसने चूज किया था? I am asking about the option number four. Yes बच्चे, So now let's see the next question, and the question is question number 14. That is a question number 14, and the question is, yes बच्चे, radius of curvature of a spherical mirror of focal length 20 centimeter is. तो focal length 20 centimeter, तो radius of curvature कितनी होगी बच्चे? Radius of curvature, yes, what should be the correct answer?
Very good, 47 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। एंड दी रेडियस ऑफ कर्वेचर जो होती है वो हमेशा फोकल लेंथ की डबल होती है। So option number A is the correct answer. 47 student ने बिल्कुल करेक्ट दिया है। बिल्कुल बच्चे ना, हाँ बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन पे भी डाउट आने लग जाएगा बच्चा आपको, है ना, ऐसा होता है कभी कभी। तो बच्चे क्वेश्चंस को एक बार रीड कर लीजिए, रीड करने के बाद आंसर दीजिए ना, सिंपल क्वेश्चन पे भी डाउट आने लग जाएंगे। बिल्कुल बच्चे सही कह रहे हो। अब देखते हैं लीडर बोर्ड की कंडीशन क्या रहने वाली है। इस बार लीडर बोर्ड में आई थिंक ज्यादा चेंजेस नहीं आएंगे। ऑलरेडी आस्था टॉप पर थी और प्रवीण केरला नंबर 2 पर, दीपांशु अग्रवाल, जैस्मिन पांडे, आयुष, विभाकर, ये ऐसा ना ज्यादा चेंजेस नहीं है। अभिजीत ने फास्टेस्ट आंसर दिया है, तो मैं एक बार टॉप 10 की लिस्ट आपको बता देता हूं। आस्था, प्रवीण केरला, दीपांशु, आयुष, जैस्मिन, विभाकर, अभिजीत, डॉक्टर सेंटीपीडी, पापाजी और सात्विक गिरी। ओके बच्चे, so very good Satvik and very good Aastha top 10 में और, आ, टॉप फर्स्ट पर और टॉप बॉटम, आ, बॉटम 10 में ना बच्चे। So now let's see the next question and the question is image distance for a convex mirror is always negative, positive for real image and negative for virtual image, always positive, zero. तो बच्चे एक बार देख लीजिएगा, क्वेश्चन में पूछा गया है image distance for a convex mirror. अब कॉन्वेक्स मिरर की इमेज की बात की गई है, कॉन्वेक्स मिरर की इमेज की बात की गई है, तो बच्चे क्या होना चाहिए? Always negative, positive for real image and negative for the virtual image, always positive and zero. What is the correct answer? Last 7 seconds बच्चे। यस, क्या आंसर होना चाहिए करेक्ट? अब आप बता दीजिए, डाउट आ रहा है आपको। हाँ, ऑप्शन नंबर 3 करेक्ट होगा बच्चों। 35 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। इतने भी डाउट पे मत जाइए बच्चे ना, आपने पूरे साल मेहनत की है, मैंने आपके साथ मेहनत की है, आपने भी मेरे साथ मेहनत की है बच्चे। तो कंफ्यूज आपको होना है, लेकिन इतना भी कंफ्यूज नहीं होना कि सिंपल सिंपल क्वेश्चंस को भी आप बिल्कुल है ना, मतलब उसमें भी बहुत ज्यादा टाइम झोंकने लग जाओ, तो इतना टाइम वहां पे खराब नहीं करना है बच्चे ना, ठीक है। अब देखो हम बात कर रहे थे कॉन्वेक्स मिरर की। कॉन्वेक्स मिरर में इमेजेस हमेशा between focus and pole form होती है, हमेशा राइट साइड पे फॉर्म होती है। तो राइट साइड वाली जो डिस्टेंसेस होती है वो हमेशा पॉजिटिव होती है। So the correct answer will be option number 3, that is the 35 student ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है and positive towards the right side. Okay बच्चे, अब देखो विभाकर ने ये भी रॉन्ग कर दिया है, Ashwini, Munna Dubey, head show lover game, Navdeep, Krishna Agarwal, okay बच्चे ना, वेरी गुड, आई होप समझ गए होंगे आप। session को लाइक और शेयर जरूर करें यार, है ना। Now let's see leader board condition. और अगर हम लीडर बोर्ड पे चलते हैं तो इस बार लीडर बोर्ड में ज्यादा अच्छा विभाकर का रोंग हो गया, वाह वेरी गुड। तो विभाकर बच्चे अब आप तो चले गए काफी बॉटम पर, बिल्कुल है ना, 9 पोजीशन पर आप चले गए हो। <coughs> आस्था टॉप पर है, प्रवीण नंबर 2 पर फास्टेस्ट आंसर दिया है, नंबर 3 पर दीपांशु है, आयुष, जैस्मिन, अभिजीत, सेंटीपीडी, सात्विक, विभाकर और Kashish. Now let's see the next question बच्चे, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। And that is the question number 16 and question is, yes, lens formula is expressed. बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है बच्चे, सभी का करेक्ट होना चाहिए। लेंस में अगर लेंस फॉर्मूले की बात की गई है बच्चे तो आई होप ये तो सभी का करेक्ट रहने वाला है। लेंस फॉर्मूला, यस। अब आप देखें यहां पर भी कंफ्यूजन है, 16 प्लस 10 यानी कि 26 स्टूडेंट ने रॉन्ग आंसर दे दिया है और 41 स्टूडेंट का आंसर करेक्ट है। 26 का मतलब है बच्चे यहाँ जो 41 है ना इसका 60% के अराउंड, तो यहाँ पर भी रॉन्ग आंसर। अब ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था बच्चे, lens formula one upon F equals to one upon V minus one upon U, तो ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ तो था, तो इजीली हो सकता है, ठीक है, बिल्कुल है ना। सो आई होप यहाँ तो क्वेश्चन सभी का सिंपल होना चाहिए था। राधिका गौर बच्चे, बिल्कुल कोड अगर आपको चाहिए तो मैं आपको बता देता हूं, कोड इज 1266454, 1266454। और जिसकी बैटरी डाउन होने वाली है बच्चे, बैटरी डाउन हो रही है तो डोंट वरी, आप चार्ज भी कर सकते हो ना। तैयबा चौधरी बच्चे, मुझे आपका कमेंट दिख रहा है, है ना, कोड बता दिया मैंने राधिका आपको, कोड इज 1266454, 1266454। Now let's see the next question and the question is, अच्छा पहले लीडर बोर्ड पर आ जाते हैं ना, मैं हमेशा लीडर बोर्ड मिस कर देता हूं, तो इस बार आई थिंक आयुष का आंसर रॉन्ग हो गया है, तो देखता अब क्या रहेगा। क्वेश्चन नंबर 17, ऐसा question number 17 and the question is, An object is placed between the center of curvature and focus of a convex lens. The image formed will be diminished, virtual and erect, enlarged, virtual and erect, diminished, real and inverted, enlarged, real and inverted. What should be the correct answer, बच्चे? Last 10 second. Object placed between center of curvature and focus of a convex lens. Yes, very good. और इस बार भी आई थिंक मुझे लग रहा है कि स्टूडेंट बहुत कंफ्यूज थे, है ना, इस बार भी बहुत ज्यादा कंफ्यूजन था। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट था, लेकिन फिर भी आप देखोगे मतलब सभी को इक्वल इक्वल वोटिंग मिली है, 17, 16, 18, 22। सभी स्टूडेंट ने मुझे लग रहा है कि सभी ने ठीक है यार ना, तुम ए को दे दो, तुम बी को दे दो, तुम सी को, और बाकी के बच्चे भी डी को दे दो, है ना, इस तरीके से लग रहा है। तो सबने इक्वल इक्वल दिया है, इक्वल इक्वल। या तो यहाँ पर, या तो यहाँ पर कंफ्यूजन बहुत ज्यादा है, और या फिर ऐसा लग रहा है कि यार बच्चे मतलब अब ऐसा लग रहा है मुझे कि थोड़े से आ, बैकवर्ड चले गए कि सर हमें अब तो अपने ऊपर ही डाउट हो रहा है कि हमने कुछ रीड, गलत तो रीड नहीं कर लिया, है ना। बिल्कुल बच्चे ऑप्शन पढ़ने में टाइम लग जाता है इसलिए ओके मैं डिस, अच्छा डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना चाहते हैं। मुकुल चौधरी ने बिल्कुल सही कहा कि सर हम डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना चाहते, इसलिए हमने सभी को आंसर मार्क कर दिया है। ओके बच्चे, अब हम देख लेते हैं लीडर बोर्ड में क्या रहने वाला है। हालांकि मैं एक बार वापस से बता देता हूं आपको, क्वेश्चन में पूछा गया था object is placed between the focus and centre of curvature. तो जब भी object between focus and centre of curvature होता है तो उसकी इमेज फॉर्म होगी beyond the centre of curvature, जो कि रियल और इन्वर्टेड फॉर्म होने वाली है। रियल होगी, इन्वर्टेड होगी और मैग्नीफाइड होगी। तो option number D is the correct answer. Leader board पे चलते हैं बच्चे, और इस बार मुझे लग रहा है लीडर बोर्ड पे शायद कुछ चेंजेस आ सकते हैं, क्योंकि सभी को इक्वल इक्वल मिला है। तो देखो मैंने कहा था ना सभी को इक्वल इक्वल मिला है, तो अब प्रवीण पहुंच सकते हैं टॉप पर। लेट्स सी, बिल्कुल जैसा कि मुझे पता था टॉप पर पहुंच गए हैं अब अगेन बीना डैम। बीना आप हो गए यहाँ पर, बीना डैम बिल्कुल बच्चे आप हो यहाँ पर। प्रवीण केरला टॉप पर, Aastha, Deepanshu Agarwal, Ayush, Jasmine, Vibhakar, very good बच्चे, विभाकर फास्टेस्ट है ना। एंड डॉक्टर सेंटीपीडी अभिजीत, अभी जस्ट एंट्री ली है अभिजीत ने, और सात्विक गिरी नाइन्थ क्लास, कशिश कटियार, ये हमारे टॉप टेन स्टूडेंट है, है ना। बिल्कुल बच्चे बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अश्विनी, राम लिंगुले, बीना भी है यहाँ पर हमारे साथ, वेरी गुड बच्चे। कृष्णा अग्रवाल, बच्चे मैं आपको एक बार हिंट दे देता हूं, कुछ क्वेश्चंस अभी भी हैं, ट्रिकी क्वेश्चंस अभी भी बचे हुए हैं, कुछ क्वेश्चंस अभी भी ट्रिकी हैं। तो बच्चे ट्रिकी क्वेश्चन जब भी आए ना, आपको मैं बताऊंगा नहीं, आपको अपना भी क्वेश्चन को रीड करना है, ऑप्शन जरूर रीड कर लेना, ऑल फोर ऑप्शंस आपको रीड करने हैं, उसके बाद आंसर दीजिएगा। Okay, so now let's see the next question, and the question is Magnitude of magnification, magnitude of magnification less than 1 indicate. Magnification अगर लेस देन 1 है, इसका क्या मतलब है बच्चे? Magnification, magnitude of magnification less than 1 indicate size of image greater than, equal to, less than और size is independent of the size of object. तो what should be the correct answer? Less than 1 है, बिल्कुल। अब यहाँ पे ऑप्शन नंबर 1 को भी 18 स्टूडेंट ने चूज कर लिया। मुझे ये नहीं पता कि 18 स्टूडेंट ने ऑप्शन नंबर 1 को चूज क्यों किया। ऑप्शन नंबर 1 तो यहाँ पर होना ही नहीं था बच्चे, है ना। ऑप्शन नंबर 3 यानी कि C option is the correct answer, क्योंकि 39, क्योंकि जो हमेशा जो इमेज फॉर्म होती है, अगर मैग्निफिकेशन लेस देन 1 है, मैग्निफिकेशन लेस देन 1 का मतलब यही होता है कि जो इमेज की साइज होगी वो ऑब्जेक्ट के रेस्पेक्ट में छोटी होने वाली है ना, तो स्मॉल इमेज फॉर्म होगी, ऑब्जेक्ट बड़ा होगा, यानी कि option number 3 is the correct answer. तो यहाँ तो कुछ ज्यादा मतलब कंफ्यूजन था नहीं, फिर भी पता नहीं 18 स्टूडेंट ने रॉन्ग आंसर क्यों दिया। लीडर बोर्ड पे चलते हैं बच्चे। इस बार लीडर बोर्ड में अगर हम देखें, यस, 2 स्टूडेंट के आंसर रॉन्ग हुए हैं, आस्था का और दीपांशु अग्रवाल का, लेकिन अच्छी बढ़त है इनके पास, पॉइंट्स अच्छे कर रखे हैं इन्होंने। 13,000 पॉइंट्स है प्रवीण केरला के, 12,000 है आस्था के, 11,000 है दीपांशु के और 11,300 है आयुष के। आयुष और जैस्मिन में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, आयुष और जैस्मिन इजीली। इसके अलावा डॉक्टर सेंटीबीट फास्टेस्ट है, आ, कशिश, सात्विक गिरी, अशन, अ, अशनवीत, जय महाराष्ट्र, वेरी गुड बच्चे। इस बार हमारे पास 2 न्यू एंट्री है, अशनवीत महाराष्ट्र से और हर्षित फ्रॉम मोतीहार बिहारी, बिहार, वेरी गुड बच्चे। हर्षित एंड हर्षित एंड अश, अ, अशनवीत, वेरी गुड बच्चे, from Maharashtra and from, from Bihar, excellent बच्चे, ब्रेवो, वेरी गुड, बहुत बढ़िया कर रहे हो आप। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं कि जो टॉप 11 से लेकर टॉप 20 तक स्टूडेंट है वो भी बिल्कुल भी पैनिक ना हो। बस आपको करना यह है कि कोई भी एक आंसर आपको फास्ट दे देना है। जैसे आप कोई भी एक आंसर फास्ट दोगे ना, फास्ट आंसर देते ही बच्चे ऑटोमेटिक आपकी यहाँ पर टॉप 10 में एंट्री हो जाएगी। Okay, so now let's see the next question, and the question is angle of incidence equal to angle of reflection, this take place in case of. Again बच्चे अच्छा क्वेश्चन है, एक बार देख लीजिएगा। Angle of incidence is equal to angle of reflection, this takes places in case of only plane mirror, mirror and lenses, plane and spherical mirrors, only for lenses. क्या आंसर होना चाहिए इसका? कमेंट बॉक्स में आंसर ना दे बच्चे, आपको आंसर देना है w w dot menti dot com पर। तो आप वहां पे जाइए और वहां पे आंसर दीजिए।
देखो सभी ने आंसर यहाँ पर दे रहा है, यहाँ पे आंसर नहीं देना है। विभाकर जोशी आप क्यों जाओगे बच्चे लीडर बोर्ड से? Ashwini, Prateek Jaiswal, okay and times up. Option number 3 यहाँ पे करेक्ट था और 36 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया। लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन फॉलो होता है, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन फॉलो होता है कहां कहां पर? प्लेन मिरर में और स्फेरिकल मिरर में। डोंट वरी बच्चे, है ना, बिल्कुल चलते हैं। Now let's see the leader board. और इस बार भी देखो यहाँ पर 2 स्टूडेंट ने रॉन्ग आंसर दे दिया, पता नहीं रॉन्ग आंसर क्यों दे रहे थे स्टूडेंट। एंड डॉक्टर सेंटीपीडी ने फास्ट, यहाँ पर 2 फास्टर हमारे पास, डॉक्टर सेंटीपीडी और सक्षम फ्रॉम नीट। तो अगेन यहाँ पर 2 स्टूडेंट हमारे पास टॉप है, प्रवीण टॉप पर, Aastha, Deepanshu, doctor centipede, Ayush, Jasmine, Harshit from, uh, Motihari Bihar, Papa ji, Saksham और Vibhakar. Now let's see the next question बच्चे, that is a question number 20 and the question is a lens with power minus two dioptre is a. अब आपको बताना है जिसकी पावर है माइनस टू तो ये कौन सा लेंस होगा, और फोकल लेंथ भी आपको फाइंड आउट करनी है, फोकल लेंथ भी चाहिए और पावर तो आपको गिवन है, पावर और फोकल लेंथ, फोकल लेंथ आपको फाइंड आउट करनी है, पावर आपको गिवन है। So what is the correct answer बच्चे? अंशुल गुप्ता थैंक यू बच्चे। सक्षम मैं आपकी बात समझ रहा हूं, सक्षम मैंने आपका कमेंट पढ़ लिया है, डोंट वरी। विभाकर, नवदीप, मैं सभी के कमेंट यहाँ पे पढ़ रहा हूँ बच्चे, डोंट वरी है ना, जल्दी से हम कर लेंगे, इतना टाइम नहीं लगने वाला, मैं आप जल्दी करूंगा ना, बिल्कुल। Sanchit Kumar Singh, yes, so what is the correct answer? And यहाँ पे 24 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। ये एक तरीके से ना मतलब स्टेट टाइप का हो गया, 8 ने रॉन्ग, 12 ने भी रॉन्ग, 19 ने रॉन्ग और 24 ने करेक्ट। इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपने आंसर दिया है। मैं बता देता हूँ आपको किस तरीके से करना था यहाँ पे। यस, पावर आपको गिवन है, it is a minus two dioptre, तो power equal to one upon focal length होता है, focal length will be equal to हो जाएगा 1 upon power, it is a minus one upon two, तो ये माइनस पॉइंट फाइव होगा बच्चे। तो option number D is the correct answer. Okay, अब लीडर बोर्ड पे चल लेते हैं, लीडर बोर्ड देख लेते हैं क्या रहेगा लीडर बोर्ड में।
और अगर इस बार हम लीडर बोर्ड में देखें यहाँ पे तो अगेन आस्था और दीपांशु का आंसर हो गया है रॉन्ग। अब पता नहीं आंसर क्यों रॉन्ग हुआ इनका। तो इस बार पोजीशन नंबर थ्री पर है डॉक्टर आस्था, नंबर टू पर है प्रवीण ऑलरेडी वन पर, डॉक्टर सेंटीपीड है, दीपांशु अग्रवाल, हर्षित, सक्षम, पापाजी, विभाकर, अभिजीत और Kashish Katiyar. Okay, now let's see the next question. The question is question number 21, and the question is, when an object is placed at a distance of 40 centimeter away from the concave mirror, the magnification of the image is 1. The object is placed. आपको बताना है ऑब्जेक्ट कहां पर प्लेस्ड है। मैग्निफिकेशन 1 है बच्चे, ऑब्जेक्ट को आपने 40 सेंटीमीटर अवे रखा है, मैग्निफिकेशन 1 आ रहा है, तो ऑब्जेक्ट कहां पर प्लेस्ड है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन ट्रिकी भी हो सकता है, एक बार आप देख लीजिएगा तभी आंसर दीजिएगा। मैथ होमवर्क मैंने आपका डाउट पढ़ लिया, आपका कमेंट बच्चे मैंने पढ़ लिया है, है ना। बिल्कुल मैं कोशिश करूंगा नेक्स्ट टाइम पर हम ऐसा ही करेंगे ना, लीडर बोर्ड को फाइव स्लाइड के बाद रखेंगे नेक्स्ट टाइम से, लेकिन बच्चा अभी नहीं हो सकता ये। यस, सो आंसर क्या होना चाहिए? यस, 41 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। जब भी मैग्निफिकेशन वन होता है तो सेम साइज की इमेज फॉर्म होती है। ऐसा कब होगा? जब ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और इमेज, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और इमेज डिस्टेंस दोनों सेम हो, है ना, यानी कि ऑब्जेक्ट सी पर, यानी कि सेंटर ऑफ कर्वेचर पर प्लेस्ड हो, तो option number option number two is the correct answer. 41 student ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। Now let's see leader board बच्चे, और अगर हम लीडर बोर्ड पे देखें तो आई थिंक ज्यादा चेंजेस नहीं है। प्रवीण केरला टॉप पर है, सक्षम ने इस बार फास्टेस्ट आंसर दिया है। सक्षम वेल वेल एंड गुड बच्चे, बहुत बढ़िया। कृष्णा अग्रवाल बिल्कुल है ना बच्चे, यहाँ पर आंसर ना दे, मैं हमेशा आपसे यही कहता हूँ ना, आपको आंसर यहाँ पे नहीं देना है, आपको आंसर देना है menti डॉट कॉम पर बच्चे, वहां पर जाइए, वहां पे आंसर दीजिए। ओके, ठीक है ना, fine, very good. Now let's see the next question. An object is placed 10 centimeter in front of a concave mirror of radius of curvature 16. The image will be formed at. आपको बताना है इमेज कहां पे फॉर्म होगी। रेडियस ऑफ कर्वेचर आपको 16 गिवन है। आंसर फास्ट बेटा, थोड़ा सा फास्ट आंसर आपको इसका देना पड़ेगा, है ना। यस, फास्ट आंसर बच्चे।
Only ten student correct answer दे पाए बच्चे, क्या कर रहे हो, है ना। टाइम टेकिंग था इसमें, टाइम मिरर फॉर्मूला लगाना था, टाइम थोड़ा सा इसमें ज्यादा था, टाइम टेकिंग मुझे पता है टाइम थोड़ा सा यहाँ पर कम था बच्चे, लेकिन इस बार तो क्वेश्चन है ना, मतलब क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा फास्ट आपको देना पड़ेगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट था, one upon F equals to one upon V plus one upon U आपको अप्लाई करना था। संचित का सही हो गया ना। तो बच्चे सिंपल सा क्वेश्चन था, क्वेश्चन सिर्फ टाइम लेकिंग था, मैंने आपको फोर्टी सेकंड दिया था, फोर्टी सेकंड इज ना बच्चे, फोर्टी सेकंड में हो जाता है ना। So I think only ten student ने करेक्ट आंसर दिया है। लीडर बोर्ड पे चलते हैं बच्चे। यस, टाइम लेगिंग था बच्चे, मैं मान रहा हूं, लेकिन थोड़ा सा फास्ट आपको आंसर देना था। आंसर तो फास्ट चाहिए ना बिल्कुल, क्योंकि सारे क्वेश्चन सिंपल सिंपल से हैं, तो कुछ क्वेश्चंस तो टाइम लेगिंग, टाइम आपको वहां पर आपको करना ही होगा थोड़ा सा फास्ट। तो प्रवीण टॉप पर हैं, डॉक्टर सेंटीपीडे, आस्था, दीपांशु अग्रवाल, सक्षम, हर्षित, पापा जी, संचित, विभाकर और अभिजीत। मुझे यहाँ पर ये जो स्टूडेंट दिख रहा है हर्षित, हर्षित बच्चे बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा कर रहे हो आप, अपनी रैंक को आपने मेंटेन की हुई है। हालांकि टॉप टेन के स्टूडेंट सभी बहुत अच्छा करते हैं, लेकिन यहाँ पर this one is the awesome, बहुत बढ़िया। Now let's see the next question, and the question is a concave lens forms an image of magnification 3.5. The object distance is 15 centimeter. The focal length of the mirror is more than 15 centimeter, less than 15 centimeter, exactly 15 centimeter, not possible. What is the correct answer बच्चे? इस बार मुझे पता है आप सभी, इस बार मुझे पता है आप सभी इतना मतलब है ना आंसर आप सभी का रॉन्ग नहीं आएगा, है ना, बहुत इजीली बहुत जल्दी से आप आंसर दे दोगे। यस बच्चे, राधिका ज्यादा बच्चे नहीं बचे हैं। यस, तो what is the correct answer? Give the answer fast बच्चे, फास्ट फास्ट दीजिए answer. Yes, and time's up, time's up बच्चे। अगेन यहां पर काफी सारे स्टूडेंट ने, अगेन ट्रिकी क्वेश्चन था बच्चे, अगेन यहां पर काफी सारे स्टूडेंट ने रॉन्ग आंसर चूज कर लिया है, option number four, option number four is the correct answer, option number four is the correct answer. Tayyaba, Navdeep, Beena Dam, Anshul Gupta, Special Chauhan, Sanchit Kumar Singh, everyone बच्चे, option number four is the correct answer. अब ऑप्शन नंबर फोर क्यों है मैं आपको बता देता हूं, इसका बहुत ही परफेक्ट रीजन है।
देखो, a concave lens form an image of magnification 3.5। बच्चे कॉन्केव लेंस जो होता है it always form small size image, diminished image, small size की इमेजेस फॉर्म करता है, डिमिनिश्ड इमेज फॉर्म करता है कॉन्केव लेंस। तो कॉन्केव लेंस हमेशा अगर स्मॉल साइज की इमेजेस फॉर्म करता है तो क्या ये मैग्निफिकेशन 3.5 कर सकता है क्या? इट, इट, ये कभी पॉसिबल ही नहीं है ना, मतलब कभी भी मैग्निफिकेशन 3.5 नहीं हो सकता कॉन्केव लेंस से। कॉन्केव लेंस हमेशा स्मॉल साइज की इमेजेस फॉर्म करता है, हमेशा मैग्निफिकेशन लेस देन 1 होता है। इस केस में हमेशा मैग्निफिकेशन लेस देन 1 होगा, तो ये सिचुएशन तो पॉसिबल ही नहीं है, that is the not possible, is the correct answer. इसीलिए मैंने आपसे कहा भी था, इसीलिए कहा था कि बच्चे अभी भी ट्रिकी क्वेश्चंस हैं, थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा और पेशेंस रखकर आंसर दीजिएगा। ट्रिकी क्वेश्चंस अभी भी हैं, अभी भी मैं वापस आपसे कह रहा हूँ कुछ क्वेश्चंस ट्रिकी हैं और वापस से आंसर को जरूर रीड कीजिएगा, क्या ऐसा पॉसिबल भी हो रहा है यार। तो आप रीड तो करते हैं एक बार, कॉन्केव लेंस है, मैग्निफिकेशन 3.5 की कह रखा है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दे रखी है आपको इतनी, ये पॉसिबल ही नहीं है, इट नेवर पॉसिबल। ठीक है बच्चे, तो आंसर क्या आना चाहिए था, ऑप्शन नंबर डी। सो यहाँ पे तो काफी कम स्टूडेंट ने आंसर डी दिया है, तो इस बार अगेन गेम चेंजिंग हो गया। सो अगर गेम यहाँ पर चेंज हो जाएगा तो प्रवीण खंडेलवाल जो टॉप पर, सॉरी प्रवीण केरला NTSE टॉप पर थे। अच्छा, इनका आंसर तो करेक्ट है, वेरी गुड प्रवीण, बहुत बढ़िया। डॉक्टर सेंटीपीड, आस्था, दीपांशु, हर्षित, देखो इस बार हो गई रैंक चेंज। और सक्षम जो है फ्रॉम नीट है ना, ये पहुँच गए हैं पोजीशन नंबर 3 पर। डॉक्टर सेंटीपीड 2 पर हैं, आस्था, दीपांशु, हर्षित, कशिश, अभिजीत, पापाजी और Sanchit, they all are the our top 10 students. ठीक है बच्चे, तो जो स्टूडेंट यहाँ पर नए हैं session को लाइक जरूर करें बच्चे और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। इसके अलावा जो भी लोग अभी मेंटी को ज्वाइन करना चाहते हैं, जो भी student those want to join the Menti quiz, they can join बच्चे। Just you have to log in to www.menti.com and then you have to put this code. The uh, code is 1266454. By applying this, putting this code into the menti.com, you that is the enough, and now you will be, uh, able to give the mark the answer on the leaderboard. Okay, so now let's see the next question, question number 24, and the question is, an object is placed 30 centimeter away from a convex lens of focal length 25 centimeter, the image form will be. बच्चे एक बार रीड कर लीजिएगा, उसके आंसर, उसके अकॉर्डिंग आंसर दीजिएगा। फोकल लेंथ 25 सेंटीमीटर है, ऑब्जेक्ट प्लेस्ड 13 पर कॉन्वेक्स लेंस है, तो क्या होगा? लास्ट 15 सेकंड्स रिमेनिंग।
Yes, last 5 seconds, time सब बच्चे, times is going on, time सब, बिल्कुल, यस, वेरी गुड बच्चे, वेरी गुड, एक्सीलेंट। इस बार तो मतलब काफी स्टूडेंट का आंसर बिल्कुल करेक्ट है, 27 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है और बिल्कुल option number 3 is the correct answer, क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया था जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो फोकल लेंथ से बिलो है, फोकल लेंथ से लेस है। अगर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस फोकल लेंथ से लेस है, इसका मतलब हो गया ऑब्जेक्ट प्लेस्ड है between focus and optical centre. तो between focus and optical centre अगर ऑब्जेक्ट होगा तो उसकी इमेज फॉर्म होने वाली है at the same size, at the same side of the object, virtual होगी, एनलार्ज होगी और इरेक्ट होगी। तो option number 3 is the correct answer. 27 student का बिल्कुल करेक्ट है। 12 प्लस 12 24 एंड 30 स्टूडेंट अभी भी रॉन्ग ही दिया है, है ना। सो आई होप अब आपको क्लियर हो गया होगा कैसा आंसर देना था। Now let's see the next question. अच्छा, पहले लीडर बोर्ड चल जाता है, मैं हमेशा लीडर बोर्ड मिस कर देता हूँ, है ना। डॉक्टर सेंटीपीड का आंसर रॉन्ग हो गया बच्चे, डॉक्टर सेंटीपीड का आंसर रॉन्ग हो गया है और यहाँ पर सक्षम ने फास्टेस्ट दिया है, नंबर 2 पोजीशन पर है। प्रवीण नंबर 1 पर, आस्था, डॉक्टर सेंटीपीड, दीपांशु, हर्षित, अभिजीत, विभाकर, संचित और अशनवीत जय महाराष्ट्र। अशनवीत वापस से टॉप 10 में आ गए। अशनवीत वेरी गुड बच्चे, महाराष्ट्र फ्रॉम महाराष्ट्र। अशनवीत एक्सीलेंट बच्चे है ना, अशनवीत एंड हर्षित दोनों ही बहुत अच्छा कर रहे हैं। और इसके अलावा हालाँकि टॉप 10 के सभी अच्छा करते हैं, डॉक्टर सेंटीपीड भी अच्छा कर रहे हैं, आस्था भी अच्छी कर रही है, सक्षम भी अच्छा कर रहे हैं, प्रवीण खंडेलवाल भी, प्रवीण केरला भी बहुत अच्छा कर रहे हैं। वेरी गुड बच्चे। Now let's see the next question, question number 25। Yes, so what should be the correct answer बच्चे? One half of a convex lens is covered with a black paper as compared with the image formed with the uncovered lens. The image formed in this case will be half of the size, have the same intensity, be identical, be same, but its intensity will reduce. So what will be the correct answer बच्चे? Yes, very good, very good बच्चों, excellent. 36 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, ये धन्यवाद।
संचित कुमार सिंह बच्चे सिली मिस्टेक नहीं करें। सिली मिस्टेक होने का रीजन ये रहता है कि कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस लूज हो रहा है। कॉन्फिडेंस लूज ना करें, आंसर थोड़ा सा टाइम लेकर दे ले, है ना, डजेंट मैटर, लेकिन आंसर करेक्ट दें। और जो स्टूडेंट यहाँ पर नए हैं session को लाइक और शेयर जरूर करें बच्चे। थर्टी सिक्स स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया और आंसर सिंपल सा क्वेश्चन था, है ना। चलते बच्चे लीडर बोर्ड देखते हैं, लीडर बोर्ड पे क्या रहने वाला है। बीना डैम टॉप पर है, सक्षम, ओहो डॉक्टर सेंटीपीड ने रॉन्ग कर दिया, वेरी ना वेरी बैड बच्चे, वेरी बैड। आस्था नंबर थ्री पे पहुंच गई है, दीपांशु अग्रवाल फोर पर, अभिजीत, हर्षित, डॉक्टर सेंटीपीड, विभाकर, संचित और अश्वजीत महाराष्ट्र। ओके, तो ये है हमारे टॉप टेन के, बिल्कुल है ना, बिल्कुल बच्चे। So now let's see next question, and the question is, yes, A ray of light passes through a transparent rectangular slab ABCD. The ray enters from AB and emerges from CD. The angle of emergence at the face CD is equal to the angle of incidence at AB, greater than the angle of incidence at AB, equal to the angle of refraction at AB, greater than the angle of refraction at AB. So what is the correct answer? क्या आंसर होना चाहिए बच्चे यहाँ पर? यस, बिल्कुल वेरी गुड बच्चे, थर्टी स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। यहाँ पे एंगल ऑफ इंसिडेंस इक्वल रहेगा एंगल ऑफ इमरजेंट। जब भी हम रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब का यूज करते हैं, जितने एंगल से इंसिडेंस लाइट रे इंसिडेंट होती है उतनी ही एंगल पर इमरजेंट भी हो जाती है। तो angle of incidence equal to the angle of emergent, option number A यहाँ पे करेक्ट था और थर्टी स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। तो अब देख लेना लीडर बोर्ड पे क्या रहने वाला है। अगर हम लीडर बोर्ड को देखें बच्चे तो मुझे नहीं लग रहा कि ज्यादा कोई चेंजेस आने चाहिए। ओहो, दीपांशु का और डॉक्टर सेंटीपीड दोनों का ही आंसर रॉन्ग हो गया, हालांकि भी टॉप टेन में है, टॉप टेन में ये स्टूडेंट है लेकिन आंसर रॉन्ग हो गया है। सक्षम है नंबर टू पर, आस्था, अभिजीत, हर्षित, संचित, दीपांशु, कशिश, अशनवीत और डॉक्टर सेंटीपीड। अशनवीत की जो रैंक है वो इंप्रूव हो गई बच्चे, नाइन पर पहुंच गया, ठीक है, वेरी गुड बच्चे, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया प्रवीण, बहुत बढ़िया बच्चे, excellent. Now let's see the next question. This is the question number 27 and the question is, A candle is placed at a distance of 4 centimeter in front of a plane mirror. Here, object distance is always positive, image distance is always negative, image distance is always positive and none of the above. What will be the correct answer बच्चे? कैंडल को प्लेस किया है 4 centimetre in front of a plane mirror, तो क्या होना चाहिए? Object distance positive, image distance negative, image distance positive, none of the above. What should be the correct answer? Yes, answer fast, थोड़ा सा फास्ट आंसर दीजिए बच्चे। Last 4 seconds, yes, time's up बच्चे, times up, times up. Option number 3 यहाँ पे करेक्ट था और 28 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। प्रवीण तो हमारा ब्रिलियंट स्टूडेंट है ही, है ना। राधिका बिल्कुल ब्रिलियंट स्टूडेंट ही है। प्र-, आ, प्रवीण तो हमेशा मैंने मेंटी में कई बार इन्होंने टॉप किया है। और इवन दो हमारे एक और स्टूडेंट है वो भी बहुत ब्रिलियंट है, हार्दिक, क्योंकि वो कई बार जो हमारे नीट का चैनल है और जो हमारी आईआईटी का चैनल है वहां पर चले जाते हैं, वहां की भी मेंटी ज्वाइन कर लेते हैं और वहां पर भी टॉप कर जाते हैं। तो ये भी बहुत अच्छी बात है कि हमारे जो स्टूडेंट है नाइन टू टेन के वो इतने ब्रिलियंट हैं कि वो इलेवन ट्वेल्व की जो मेंटीज हो रही है वहां पे टॉप कर रहे हैं। तो मुझे तो बहुत प्राउड होता है, है ना। प्रवीण खंडेलवाल, प्रवीण NTSE केरला पर, लाइक एज द हार्दिक और जय मेथी, बहुत अच्छे अच्छे स्टूडेंट हमारे पास है, बहुत अच्छा करते हो आप सभी, वेरी गुड बच्चे हैं। और दूसरे स्टूडेंट को भी ऐसा ही करना चाहिए, है ना। वेरी गुड बच्चे, वेरी गुड, एक्सीलेंट। सो अगर अगर हम यहाँ पर देखें लीडर बोर्ड, तो लीडर बोर्ड में आई थिंक ज्यादा चेंजेस, ओहो हर्षित का आंसर इस बार हो गया है रोंग और संचित भी है, वेरी गुड। सात्विक वापस से आ गए हैं, सात्विक ने इस बार फिर से एंट्री ली है। सात्विक बहुत अच्छा कर रहे हो बच्चे, बहुत अच्छा कर रहे हो आप, है ना, वेरी गुड। सात्विक टॉप 10 में आ गए इस बार से। संचित, अश्वजीत, हर्षित, दीपांशु, कशिश, अभिजीत, आस्था, सक्षम और टॉप पर है बीना डेम यानी कि प्रवीण केरला NTSE. ओके बच्चे, very good. Now let's see the next question and the question is an object is placed 50 centimeter away from a converging lens of focal length 20 centimeter. Image will be formed at. Again बच्चे टाइमिंग की यहाँ पर रिक्वायरमेंट रहेगी आपको, लेकिन थोड़ा सा फास्ट देना है answer. Timing, timing lagging question है, टाइम लेगिंग क्वेश्चन है बच्चे, तो थोड़ा सा फास्ट देना पड़ेगा ना। वेरी गुड, हाँ हाँ अरुल बिल्कुल बच्चे, अरुल सागरियान आप भी अच्छे कर रहे हो, राधिका गौर आप भी अच्छा कर रहे हो, सभी अच्छा करते हैं बच्चे, सभी स्टूडेंट अपने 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 टाइम पर अपने अपने लिए बहुत अच्छा कर रहे हो। वेरी गुड बच्चे, बहुत बढ़िया। लास्ट फाइव सेकंड, फोर सेकंड बच्चे, and times up, time over हो गया बच्चे, टाइम्स अप। और 21 स्टूडेंट ने यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। आपको यूज करना था lens maker formula one upon F equals to one upon V, sorry lens formula one upon F equals to one upon V minus one upon U, तो आपका आंसर आ जाता है ना। Option number three is the correct answer, option number three is the correct answer. 21 student ने बिल्कुल करेक्ट दिया है। वेरी गुड बच्चे, बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट। अब देखते हैं लीडर बोर्ड में क्या रहने वाला है। अब देखते हैं लीडर बोर्ड में क्या रहने वाला है। ओहो, यहाँ पे ज्यादा तारीफ हो गई क्या है, ज्यादा मतलब ज्यादा तारीफ यूज कर, ज्यादा तारीफ हो गई है बीना डैम की, प्रवीण खंडेलवाल की, और वो मतलब है ना उनका रोंग भी कर दिया उन्होंने। ऐसा होता है ना, ज्यादा अम्यूजमेंट पे ज्यादा अप्रिशिएट करने पर आंसर रोंग हो जाता है। तो हालाँकि काफी अच्छा, अच्छे पॉइंट्स इनके पास हैं। प्रवीण के पास अभी भी टॉप पर है, नंबर टू पर सक्षम, नंबर थ्री पर आस्था, अभिजीत, दीपांशु, हर्षित, अशनवीत, संचित, कशिश और दिव्या द बेस्ट अंडरडॉग। दिव्या बच्चे बहुत बढ़िया, बहुत टाइम बाद वापस आ गए आप टॉप टेन में, तो ये अच्छी बात है, है ना। बिल्कुल लगे रहो तो कुछ ना कुछ लगे रहोगे तो बिल्कुल हो जाएगा बच्चे ना, बिल्कुल है ना। वेरी गुड बच्चे। Now let's see the next question, it is a question number 29 and the question is, if the refractive index of diamond with respect to air is 2.42, then the refractive index of air with respect to diamond is। अब क्या आंसर होना चाहिए? 2.42 डायमंड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, तो refractive index of air with respect to diamond कितना होना चाहिए? लास्ट बच्चे आपके पास 12 सेकेंड है, तो लास्ट 12 सेकेंड में आप सभी का आंसर आ जाना चाहिए। क्वेश्चन टफ नहीं है, क्वेश्चन बहुत सिंपल है, आप इसे कुछ भी कह सकते हो। यस, तो what is the correct answer? Time सब हो गया बच्चे, बिल्कुल वेरी गुड बच्चे। 31 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, ऑप्शन नंबर 4 होगा। आपको सिर्फ ये कर देना है, 2.42 जो है ना, 2.42 उसको 1 अपॉन 2.42 कर देना, 1 upon 2.42 is the correct answer. Very good. Kushendra Singh, Radhe Radhe बच्चे, राधे राधे है ना। आशीष का आंसर सी हुआ है, विभाकर का हो गया रोंग, कृष्णा अग्रवाल का आंसर करेक्ट है, लक्ष्य का आंसर डी आया था, मैथ होमवर्क ने आंसर ए दिया है बच्चे, ए आंसर रोंग है, option number D is the correct answer. Confusing नहीं है विभाकर जोशी, बिल्कुल भी कंफ्यूजिंग नहीं है।
डायमंड का रिफ्लेक्टिव इंडेक्स गिवन है 2.42, एयर के रेस्पेक्ट पे डायमंड का निकालना है बच्चे, तो refractive index of air upon refractive index of diamond, तो 1 अपॉन 2.42 आप करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर तैयबा का तो हो गया रॉन्ग, है ना। तैयबा चौधरी बच्चे थोड़ी सी मेहनत कीजिए आप भी, आप जब मेहनत करोगे, थोड़ा सा, अ, हार्ड वर्क करोगे ना इन चीज़ों के लिए, आपको फॉर्मूला याद होने चाहिए तो आपका आंसर आ जाएगा। Math homework Shashank Kumar Gupta very good बच्चे, ओके ना, बिल्कुल। Now let's see the next question. अच्छा पहले लीडर बोर्ड देख लेता ना, मैं हमेशा लीडर बोर्ड को मिस कर देता हूँ। इस बार हर्षित का भी रोग हुआ है, तो हालाँकि टॉप 10 में है अभी भी, वेरी गुड है ना। हर्षित आप 9 पर हो, दिव्या बहुत बढ़िया बच्चे, आप लास्ट टाइम पर आए तो टॉप 10 में, कशिश भी आ गई है वापस से, अशनवीत, महाराष्ट्र, संचित, दीपांशु, अभिजीत, आस्था, सक्षम और प्रवीण, ये है हमारे टॉप 10 और सक्षम ने इस बार फास्टेस्ट आंसर दिया है। Now let's see the next question, that is a question number 30 and the question is again बच्चे वही प्रॉब्लम है जो प्रॉब्लम एक बार पहले हो चुकी है, है ना। सो अब इसका तो कुछ कर नहीं सकते। अगेन यहाँ पर पिक्चर ही नहीं है, है ना। सो अब इसका तो कुछ कर नहीं सकते बच्चे। अगेन बच्चे टेक्निकल ग्लिचेस है, यस बच्चे ना। अच्छा बच्चे मेरी बात सुनिए, है ना, यहाँ पर अगर आपका कोई मूड आपका ऑफ हो रहा है तो डोंट, इसके लिए आप मूड को ना ऑफ पर कीजिए बच्चे ना, मूड को ऑफ यहाँ पर नहीं करना है। अब ये टेक्निकल प्रॉब्लम हो जाती है बच्चे, तो आई डोंट नो ऐसा क्यों हो रहा है, क्या रीजन है। 12 स्टूडेंट का आंसर यहाँ पर लीडर बोर्ड देख लेते हैं, लीडर बोर्ड पे चलते हैं डायरेक्टली। हालाँकि ज़्यादा चेंजेस नहीं आए हैं, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट के आंसर रॉन्ग ही थे। अब उसको कुछ कर नहीं सकता ना बच्चे, टेक्निकल ग्लिचेस है तो अब तो क्या करें। Let's see the next question, that is question number 31। Yes, A coin placed at the bottom of a container appears to rise upward as the container is slowly filled with the water. It happened due to reflection of light, refraction of light, dispersion of light, scattering of light.
अखिल कुमार यादव बच्चे बिल्कुल हेलो, बताइए आप। बिना डैम इसका राधिका और बच्चे में इसका कुछ नहीं कर सकता है ना। अब टेक्निकल प्रॉब्लम हो जाती है तो उसमें तो कोई चेंजेस किए नहीं जा सकते, ग्लिचेस आ सकती है ना कभी कभी, तो may be possible. Now let's see the next question. Question निहायत ही सिंपल सा है, आप इजीली इसका आंसर दे सकते हो। What should be the correct answer? Yes, option number 2 is the correct answer. 46 student ने बिल्कुल करेक्ट दिया है, 46 एंड 47। और यहाँ पर आई थिंक ऑप्शन नंबर 3 को भी 2 स्टूडेंट ने चूज किया है। 50, 58 स्टूडेंट हमारे साथ प्ले कर रहे हैं, very good. Now let's see the leader board. Leader board पे चलते हैं बच्चे, और इस बार लीडर बोर्ड पर ज्यादा चेंजेस नहीं रहेंगे क्योंकि सभी स्टूडेंट ने करेक्ट ही आंसर दिया है। सिर्फ दीपांशु और अभिजीत की रैंक इंटरचेंज हुई है। नंबर 1 पर प्रवीण है, नंबर 2 पर सक्षम, आस्था, दीपांशु, अभिजीत, संचित, अश्वजीत, दिव्या, कशिश और हर्षित। ठीक है, now let's see the next question. It's a question number 32 बच्चे, बिल्कुल। Speed of light in air is 3 into 10 की पावर 8 meter per second, then the speed of light in glycerin which has a refractive index of 1.47. Glycerin का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपको गिवन है, है ना, और आपको ये फाइंड आउट करना है कि ग्लिसरीन में light की स्पीड क्या रहने वाली है। वैभव धागा, ओके वैभव डोंट वरी बच्चा, अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप ज्वाइन कर सकते हो मेंटी को, रादर देन आप session को लाइक कर सकते हो, है ना। बिल्कुल बच्चे session को लाइक और शेयर कर सकते हो आप। यस, सो लास्ट 10 सेकंड बच्चे, लास्ट 10 सेकंड मैथ होमवर्क यहाँ पे आंसर ना दे बच्चे, ज्यादा बेटर रहेगा आप आंसर यहाँ पर ना दे। आपके डाउट जो है आप डाउट यहाँ पे टाइप करें, डाउट को टाइप कीजिए यहाँ पे बिल्कुल। ओके, अश्विन पांडे, संचित, वैभव दागा, Krishna Agarwal, success TV, okay Krishna, easy question है बच्चे, लेट्स सी क्या रहने वाला है। और जैसे कि मुझे पता था यहाँ पर ऑप्शन नंबर 1 इज द करेक्ट आंसर और 14 स्टूडेंट ने ही आंसर करेक्ट दिया है। ऑप्शन नंबर 2 को 25 स्टूडेंट ने चूज कर लिया बच्चे, रोंग हो गया ना, मुझे पता था। This one is again tricky question बच्चे, इस क्वेश्चन में मुझे पता था कि बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर रोंग करने वाले हैं। रीजन भी बहुत ही सिंपल सा था, उसका रीजन है मैं आपको बता देता हूँ। This one is the question. इस क्वेश्चन में आपसे कहा गया है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपको गिवन है 1.47 और 3 इंटू टेन की पावर 8 से इसको डिवाइड कर देना, 3 इंटू टेन की पावर 8 अपॉन 1.47 जब आप करोगे बच्चे, the answer is 2.04 into ten to the power एट मीटर पर सेकंड, ये आंसर होगा। और अगर आप ऑप्शंस में देखोगे तो सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट 2.04 को आप लिख सकते हो 2 इंटू टेन की पावर एट। यहाँ पर 10 की पावर 8 है और यहाँ पर 10 की पावर 6 है बच्चे, तो ये नहीं होगा, ठीक है। तो अगेन ट्रिकी क्वेश्चन था बच्चे, अब भी कुछ नहीं हो सकता ना बिल्कुल बच्चे, तो आई थिंक आपको पता होगा सर थ्री अप, बिल्कुल बच्चे three upon one point four seven करने पर 10 की पावर 8, तो यहाँ पर 10 की पावर 6 है, इट्स अ 10 की पावर 6, तो ये नहीं होगा। This is the wrong answer, this one is the correct answer. अगर आप यहाँ पर देखोगे it can be appropriate two into ten की पावर 8 मीटर पर सेकंड, तो this one is the correct answer. मुझे पता था यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट रॉन्ग गलती करने वाले हैं। अब इस बार देखते हैं लीडर बोर्ड में क्या चेंजेस आने वाले हैं। आई थिंक इस बार लीडर बोर्ड बहुत चेंज हो सकता है, बिल्कुल यस। अगेन ओनली यहाँ पर संचित का आंसर करेक्ट है, ओनली संचित ने आंसर करेक्ट दिया है और उन्हीं का फास्टेस्ट भी है। वेरी गुड संचित, बहुत बढ़िया बच्चे, excellent. Okay so I hope अब आपको क्लियर हो गया होगा किस तरीके से आपको आंसर देना था। अभी भी डाउट है क्या? कोई डाउट नहीं है ना किसी को? इज देयर एनी डाउट बच्चे? इज देयर एनी डाउट? नहीं ना? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। Now let's see the next question, question number 33 बच्चे। अब थोड़ा सा हम फास्ट रहेंगे। And the question is the ratio of sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction is a constant. This statement is known as. बच्चा आप देख लीजिए, आप पहले ऑप्शन को रीड जरूर कीजिएगा। Law of refraction, Brewster law, Snell's law, law of reflection. तो what should be the correct answer? एक बार ऑप्शन को रीड जरूर करें। इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को हम क्या कहते हैं? इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट की बात की जा रही है बच्चे, तो इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को क्या कहा जाता है? यस, वेरी गुड बच्चे, इस बार सभी का करेक्ट है। 39 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन इसका आंसर नहीं होगा। लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन में तो टू लॉज होते हैं, हम किसी पर्टिकुलर लॉ की बात कर रहे हैं, that is the Snell's law. So sine of sine of angle of incidence to the ratio of the sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction is known as the Snell's law. Option number 3 is the correct answer. चलो बच्चे चलते हैं लीडर बोर्ड पे। लीडर बोर्ड की कंडीशन क्या रहने वाली है? यस, और अभिजीत का आंसर आई थिंक अभिजीत ने काफी लेट आंसर दिया है ऑप्शन रीड करने के चक्कर में। सो, यहाँ पे अभिजीत की रैंक ही डाउन गई है। नंबर 1 पर प्रवीण, सक्षम, संचित, आस्था, दीपांशु, कशिश, अश्वजीत, अभिजीत, दिव्या और Harshit from Motihari, Bihar. Now let's see the next question बच्चे, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। That is the question number 34 and the question is focal length of a lens A is less than the focal length of lens B. It implies that.
पावर का रिलेशन पूछा गया बच्चे, so what should be the correct answer. Focal length आपको गिवन है ए और बी की, तो पावर का रिलेशनशिप क्या रहने वाली है, आपको पावर का रिलेशन यहाँ पर फाइंड आउट करना है। And times up. Yes, option number 2 यहाँ पे करेक्ट था और 30 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। वेरी गुड बच्चों, बहुत बढ़िया। Yes, option number B is the correct answer. लक्ष्य यहाँ पर बच्चे बेवजह स्पैम ना करें, लक्ष्य यादव डोंट स्पैम here बच्चे, डोंट स्पैम। संचित कुमार, अरे ओके, अंशुल गुप्ता, बीना डैम, ओके बच्चे वेरी गुड। ठीक है, तो हम देख लेते हैं अब पावर का यहाँ पर रिलेशनशिप था, जिसकी फोकल लेंथ कम होती है उसकी पावर ज्यादा होती है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट रहेगा। Now let's see leader board. इस बार आई थिंक ज्यादा चेंजेस तो नहीं आएँगे बिल्कुल। प्रवीण अभी भी टॉप पर है, सेक्शन नंबर 2 पर संचित, आस्था, दीपांशु, कशिश, अभिजीत, दिव्या द बेस्ट, अश्वजीत और हर्षित। ठीक है बच्चे, now let's see the next question. अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। It is question number 35 and the question is speed of light in medium A is less than in medium B. It implies that medium A is denser than medium B, medium A is rare than medium B, medium A is air, medium B is not water. So what should be the correct answer? आपको स्पीड गिवन है, आपको दोनों ही मीडियम की डेंसिटी का रिलेशनशिप बताना है। So what should be the, who will be the more denser, medium A और मीडियम बी? यस बच्चे, ओके, सो यहाँ पर 40 स्टूडेंट का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। मीडियम ए जो है वो मोर डेंसर रहेगा in the comparison of medium B, क्योंकि वहां पर लाइट की स्पीड लेस है। ओके बच्चे, तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, आई होप यहाँ पर, अच्छा यहाँ पर भी गलत हो गया, ओहो प्रवीण खंडेलवाल ने यहाँ पर भी आंसर को कर दिया है रॉन्ग। अब देख लेते हैं क्या होने वाला है। ओके बच्चे, now let's see the next question, leader board. So इस बार लीडर बोर्ड की कंडीशन हम देख लेते हैं क्या होने वाला है। प्रवीण का इस बार रॉन्ग हो गया है। सक्षम, देख लेते हैं क्या कंडीशन बनेगी। वेरी गुड बच्चे, सक्षम और प्रवीण में 700 का डिफरेंस है, 700 पॉइंट आई थिंक यहाँ पर 3 टू 4 क्वेश्चन होंगे। प्रवीण केरला, सक्षम, संचित, आस्था, दीपांशु, कशिश, दिव्या, अभिजीत, अश्वजीत और हर्षित। ठीक है, तो ये हमारा टॉप 10 के स्टूडेंट है। Now let's see the next question.
That is a question number 36 and the question is the perpendicular distance of separation between the incident and the emergent ray when light enters into a glass slab is called normal in distance, perpendicular distance, lateral displacement, perpendicular displacement. What should be the correct answer बच्चे? यस, ये निहायत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। ओके राधिका गौर बेटा डोंट वरी, आप चले जाइए ना। राधिका गौर बिल्कुल बच्चे आप जाइए, bye bye and take care her. Okay, so option number 3 is the correct answer. Lateral displacement is known as the perpendicular distance. So 34 student ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। यहाँ पर 10 स्टूडेंट ने ऑप्शन नंबर 1 को भी चूज किया, पता नहीं क्यों किया है। Now let's see the leader board. और लीडर बोर्ड की कंडीशन अगर हम देखें यहाँ पे तो आई थिंक ज्यादा चेंजेस नहीं आएंगे, क्योंकि जो भी टॉपर्स है टॉप 10 के उन सभी ने सही आंसर दिया है। और बस ये देखो आप, बिहार ऊपर है, महाराष्ट्र थोड़ा सा नीचे चला गया है ना, तो यही रैंकिंग में डिफरेंस आया है सिर्फ। प्रवीण, सक्षम, संचित, आस्था, दीपांशु, कशिश, दिव्या, अभिजीत, हर्षित और अशनवी, ये हमारे टॉप 10 के स्टूडेंट है बच्चे। ओके, वेरी गुड बच्चे, है ना, bye. Now let's see the next question, that is the question number 37 and the question is a beam of light passes from air into a substance of refractive index 1.41. If the angle of incidence is 45 degree, then the angle of refraction is. आपको angle of refraction find out करना है। एयर से एंट्री ले रही है 45 डिग्री पर और जिस मीडियम में एंट्री ले रही है वहां का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.41. So what should be the refract, what should be the angle of refraction? Angle of refraction find out करना है बच्चे। लास्ट 13 सेकंड बच्चे, कर सकते हो आप, क्वेश्चन टफ नहीं है। ऑलरेडी 40 स्टूडेंट ने आंसर दे दिया है। रिफ्रैक्शन आपका फेवरेट है बच्चे, बहुत अच्छी बात है। विभाकर जोशी, अच्छा finger crossed, okay yes. So time's up and 24 student का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। मैं इस क्वेश्चन को सोल्व भी कर देता हूं क्योंकि बहुत से स्टूडेंट को यहाँ पर डाउट रहता है। इस क्वेश्चन में आपको स्नेल्स लॉ अप्लाई करना था। क्वेश्चन में कहा गया है लाइट रेज एंट्री ले रही है एयर से किसी पर्टिकुलर मीडियम में जहां का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.41 है, एंगल ऑफ इंसिडेंस आपको गिवन है 45, आपको यहाँ का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फाइंड आउट करना है। तो बच्चे यहाँ पर एयर है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा 1, तो 1 into sine 45 1 by root two equal to N into सॉरी एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन आपको फाइंड आउट करना है। यहाँ का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स तो 1.4 है, तो आप यहाँ पे लिख लीजिए 1.41 that is equal to the root two into sine R. बस सोल्व कर लीजिए तो R will be equal to the 45 degree. So जो ऑप्शन नंबर ए जो होगा it is the correct answer, और काफी स्टूडेंट का आंसर बिल्कुल यहाँ पे correct, option number 3 is the correct answer, और काफी स्टूडेंट का आंसर जो है वो करेक्ट होगा। So now let's see leader board देख लेते हैं बच्चे क्या रहने वाला है लीडर बोर्ड में। यस, मल्टीप्लाई करने पर वन बाई टू आ रहा था, one by two that is the sine one by two का होता थर्टी डिग्री पर, तो ऑप्शन नंबर सी जो था वो करेक्ट था बच्चे ना। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो संचित ने फास्टेस्ट आंसर दिया है और प्रवीण टॉप पर है, सक्षम, संचित, दीपांशु, आस्था, कशिश, हर्षित, दिव्या, अभिजीत और अश्वजीत महाराष्ट्र। ये है हमारे टॉप 10 के स्टूडेंट बच्चे, बहुत बढ़िया, excellent. Now let's see the next question, question number 38, and the question is if the magnification of a body of size 2 centimeter is 3, then the size of image is. Question निहायत ही सिंपल सा है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, बट आप आंसर दे सकते हो बच्चे, इजीली आंसर आ जाएगा। So what should be the correct answer, अब आप बता दीजिए क्या आंसर रहने वाला है यहाँ पे। वेरी गुड सात्विक गिरी, बहुत बढ़िया बच्चे, बहुत बढ़िया। सात्विक ने तो यहाँ पर स्नेल्स लॉ की फॉर्म भी मेंशन कर दी है। संचित कुमार सिंह, वैभव कुमार जोशी हलवाई बच्चे, वेरी गुड। देख लेते हैं क्या होने वाला है। प्रतीक कुमार चौधरी का आंसर, प्रतीक कुमार चौधरी का हो गया आई थिंक है ना 25 यहाँ पर मिस क्लिक हो गया सक्षम का। 25 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है बच्चे, और बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन बिल्कुल भी टफ नहीं था। क्वेश्चन में आपसे कहा गया है कि जो मैग्निफिकेशन है वो 3 टाइम्स है, तो मैग्निफिकेशन 3 टाइम्स का मतलब है ट्रिपल होगी साइज। तो option number B is the correct answer, 25 student का करेक्ट है। हम देख लेते हैं लीडर बोर्ड, तो लीडर बोर्ड पर चलते हैं बच्चे। अगर हम लीडर बोर्ड देखें तो आई थिंक मुझे लग नहीं रहा लीडर बोर्ड में कोई ज्यादा चेंजेस होने वाले हैं। ओहो, सक्षम का आस्था और कशिश ने रोंग आंसर दे दिया है, तो इनका तो हो गया रोंग। अब देखते हैं क्या होगा, ज्यादा रैंकिंग में चेंजेस नहीं आए हैं। अभिजीत ने फास्टेस्ट दिया है, प्रवीण टॉप पर है, Saksham, Sanchit, Deepanshu, Aastha, Divya Kumari, Abhijeet, Harshit from the Motihari Bihar, Ashwinjeet from the Maharashtra and Kashish Katiyar. Okay बच्चे, तो ये हमारे टॉप 10 के स्टूडेंट हैं। Now let's see the next question, and the question is power of a lens having focal length 10 centimetre. अब आप बताइए क्या पावर रहेगी। फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर है बच्चे, फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर है, पावर आपको बताना है। यस, प्रतीक कुमार चौधरी, थैंक यू बच्चे, थैंक यू है ना, थैंक यू बच्चे। ये सब आप बता दीजिए। जैस्मिन, हर्षित, मन्नत पटेल, अंशुल गुप्ता, आंसर क्या रहने वाला है? What should be the correct answer? Power of a lens having focal length 10 centimeter is. So power आपको फाइंड आउट करनी थी और obviously power equal to reciprocal of the focal length, लेकिन फोकल लेंथ होना चाहिए मीटर में। तो 10 सेंटीमीटर का मतलब है 1/10 metre. Power will be equal to 1 upon 1 upon 10, that is equal to the 10 diopter. तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा it is the correct answer. तो ऑप्शन नंबर डी 24 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट दिया है। चलते बच्चे लीडर बोर्ड पर। तो आई थिंक मुझे लग नहीं रहा है लीडर बोर्ड में कोई ज्यादा चेंजेस होंगे क्योंकि क्वेश्चन निहायत ही सिंपल था। ओहो, संचित ने कर दिया है रोंग। संचित क्या कर रहे हैं बच्चे, क्या कर रहा है, कैसे कर दिया रोंग? हाँ, सक्षम का इस बार फास्टेस्ट था। सक्षम है नंबर 2 पर, प्रवीण है नंबर 1 पर, संचित नंबर 3 पर, दीपांशु, आस्था, दिव्या, अभिजीत, कशिश, अनन्या, इस बार वापस अनन्या आ गई है। वेरी गुड बच्चे, अनन्या गर्ग बहुत बढ़िया। अनन्या गर्ग टॉपर अगेन यहाँ पर हमारे साथ नंबर 9 पोजीशन पर हैं। और विभाकर वेरी गुड, वो जो बिहार और महाराष्ट्र थे है ना, दोनों ही मोतीहार फ्रॉम द बिहार और जो महाराष्ट्र के थे, दोनों स्टूडेंट इस बार बाहर चले गए। तो बच्चे आपके लिए भी चांसेस हैं, आप भी वापस से आ सकते हो, बस कोई ना कोई सा क्वेश्चन जो इसको थोड़ा सा फास्ट आंसर कीजिएगा। Now let's see the next question, question number 40, and the question is if critical angle for a material to air is 30 degree then the refractive index of the material will be. बच्चे TIR का क्वेश्चन है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का आपसे कहा गया है क्रिटिकल एंगल आपको फाइंड, क्रिटिकल एंगल आपको गिवन है 30 डिग्री, तो उस पर्टिकुलर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना रहने वाला है, आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फाइंड आउट करना है। सो, अब आप बता दीजिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या रहेगा। What should be the refractive index? 1, 1.5, 2, 2.5। What should be the refractive index and the times up? Times up बच्चे। ओहो, यहां पर 18 स्टूडेंट ने ऑप्शन नंबर 2 को भी चूज किया है। I don't know option number 2 को चूज क्यों किया है। Option number 3 is the correct answer. मैं आपको बता देता हूं कैसे इसको करना था। बच्चे जब भी क्रिटिकल एंगल की बात होती है तो sine theta C will be equal to होता है 1 upon N. Theta C is the critical angle, तो आपको बस वैल्यू अप्लाई कर देनी है। तो साइन 30 यानी कि 1 by two will be equal to 1 upon N, N की वैल्यू होगी 2। So the option number C is the correct answer और 24 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट दिया है। लीडर बोर्ड पे चलते हैं बच्चे। लीडर बोर्ड की कंडीशन की अगर हम बात करें तो इस बार लीडर बोर्ड में आई थिंक मुझे लग रहा है ज्यादा चेंजेस नहीं होंगे।
आस्था का रोंग हो गया बच्चे, ओहो अनन्या ने इस बार फास्टेस्ट दिया है। अनन्या बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी परफॉर्मर है अनन्या, काफी टाइम से मेरे साथ कनेक्टेड है, है ना, मतलब मेंटी में हमारे साथ कनेक्टेड है। बहुत टाइम तक ये टॉप टेन में नहीं थी, लेकिन अब जैसे ही लास्ट चांसेस पे पहुँचे हैं अनन्या ने वापस से टॉप टेन में जगह बना ली है। हर्षित वापस आ गए Motihar from the Bihar. Divya, Aastha, Kashish, Ananya, Abhijeet, Deepanshu, Sanchit, Saksham और Praveen Kerala NTSE. Now let's see बच्चे next question, that is question number 41 and the question is critical angle of light passing from glass to air is minimum 4। किसके लिए क्रिटिकल एंगल मिनिमम होता है? रेड कलर के लिए, ग्रीन कलर के लिए, येलो कलर के लिए या फिर वॉयलेट के लिए? What should be the correct answer? Praveen तो औसम है ही, तैयबा है ना, प्रवीण तो हमेशा बहुत अच्छा करता ही है, बहुत अच्छा स्टूडेंट है हमारा, बिल्कुल। बीना डैम, जैस्मिन, अरुण बारेला, आस्था, कृष्णा अग्रवाल, एवरीवन बच्चे ना, बहुत बढ़िया। session को लाइक और शेयर जरूर करें बच्चे अपने फ्रेंड के साथ। लास्ट सेवन सेकंड्स रिमेनिंग है, लास्ट सेवन सेकंड्स रिमेनिंग है। विभाकर जोशी, यस, प्रतीक कुमार चौधरी, क्या डाउट है बच्चे आपको? जो भी डाउट है आप टाइप कर दीजिए कमेंट बॉक्स में, मैं सभी के कमेंट को यहाँ पर देख रहा हूँ। डी होना चाहिए, लेट्स सी क्या होगा आंसर। यस, सेवनटीन स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, option number D is the correct answer. Okay बच्चे, डी यहाँ पे करेक्ट होगा। I don't know why 21 student ने ऑप्शन नंबर वन को भी चूज किया है, एक बार देख लेते हैं बच्चे। यहाँ पर बात की गई थी क्रिटिकल एंगल की। क्रिटिकल एंगल लाइट रेस को जाना है डेंसर से रेयर में, तो आप बताइए सबसे पहले रिफ्लेक्टेड बैक कौन होगा यहाँ पर? जो कलर सबसे बॉटम पर रहने वाला है, that is the violet colour. तो वॉयलेट कलर पहले बाउंसेस बैक हो जाएगा, यानी कि जो वॉयलेट कलर है इसके लिए क्रिटिकल एंगल मिनिमम होता है। So option number D is the correct answer. Okay बच्चे, रेड कलर के लिए तो क्रिटिकल एंगल को बहुत हाई रखना होगा बच्चे आपको। रेड कलर के लिए अगर हम क्रिटिकल एंगल की बात करें तो बहुत ही ज्यादा हाई होगा इस तरीके से, तब जाकर रेड एंट्री लेगा। यहाँ वॉयलेट और रेड दोनों ही एक साथ हो जाएँगे उस टाइम पर। तो क्रिटिकल एंगल रेड कलर के लिए बहुत ही हाई होता है, सबसे ज्यादा मैक्सिमम होता है। तो option number D is the correct answer. अब हम चलते हैं लीडर बोर्ड पर। तो लीडर बोर्ड में इस बार क्या चेंजेस होंगे? सक्षम का, दीपांशु का और कशिश का तो हो गया रोंग, तो इनकी रैंक कोई और लेगा या? बिल्कुल संचित नाइन्थ ग्रेडर थर्ड पोजीशन पर, सक्षम नंबर टू पर, प्रवीण टॉप पर है, अभिजीत, दीपांशु, अनन्या गर्ग, वेरी गुड बच्चे अनन्या फास्टेस्ट, आस्था, कशिश, दिव्या और अश्वजीत महाराष्ट्र, यह हमारे top ten performer. Now let's see the next question बच्चे, question number 42 and the question is When light passes from one medium to another, the quantity which remain constant is. बहुत निहायत सा सिंपल सा क्वेश्चन है। आई थिंक ये क्वेश्चन तो सभी कर देंगे, ऑप्शन से ही पता लग जाएगा बच्चे। वेवलेंथ, वेलोसिटी, फ्रीक्वेंसी और amplitude, which one is remain constant and what should be the correct answer? Yes, last 10 second बच्चे। 23 स्टूडेंट का बिल्कुल करेक्ट आंसर है, है ना। डी नहीं होगा बच्चे, सी होगा। Option number C is the correct answer. जब भी लाइट रेस एक मीडियम से अनदर मीडियम पे जाती है तो वहां पर लाइट रेस की जो क्वांटिटी है, जो सॉरी जो प्रॉपर्टी है, that is the frequency, it never changes. Frequency never changes, but wavelength और स्पीड दोनों ही चेंज हो जाती है। तो option number C is the only correct answer. अब लीडर बोर्ड पे चलते हैं। बिल्कुल लीडर बोर्ड पे टॉप पर अभी भी प्रवीण ही है। सक्षम, संचित, अभिजीत, दीपांशु, अनन्या, कशिश, दिव्या, अश्विजीत और Aastha. They all are the top 10 performer बच्चे out of the 50। So I think यहाँ पर सक्षम ने जो है वो फास्टेस्ट आंसर दिया था और क्वेश्चन सिंपल था। Now let's see the next question. अच्छा, इस बार इंपॉर्टेंट ये है, अश्वजीत फ्रॉम महाराष्ट्र तो हमारे साथ टॉप 10 में है, लेकिन जो मोतिहार बिहार से थे वो नहीं है, है ना। मतलब मैं उन दोनों पे स्पेशल नजर बनाए हुए हूं। Now let's see the next question and the question is question number 43 and the question is power of a lens is minus five D, its focal length is. आपको फोकल लेंथ फाइंड आउट करनी है, पावर आपको गिवन है। तो what is the focal length? Power आपको गिवन है, फोकल लेंथ आपको फाइंड आउट करनी है। बहुत ही सिंपल सा रिलेशनशिप है पावर और फोकल लेंथ में। यस, तो क्या आंसर रहने वाला है? Prateek, Mannan, Tayyaba Chaudhary, Krishna Agarwal, Beena Dam. Okay, very good. Last 5 second बच्चे, last 5 second, what should be the correct answer? Yes, and time's up, time's up बच्चे। बिल्कुल 28 स्टूडेंट का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Power focal length will be equal to the reciprocal of the power, और सेंटीमीटर में आंसर गिवन है तो 0.2 होगा, आपको 100 से मल्टीप्लाई कर देना 20 सेंटीमीटर, है ना। तो ये क्वेश्चन बिल्कुल आप कह सकते हो कि बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। Option number B is the correct answer. Leader board पे चलते हैं बच्चे।
मुझे नहीं लगता ज़्यादा बच्चों का यहाँ पर रोंग हुआ होगा, है ना। लीडर बोर्ड में हमारे टॉप 10 अच्छे ही स्टूडेंट है सारे ही, तो ज़्यादा कोई दिक्कत आएगी नहीं। सभी के आंसर आई थिंक करेक्ट ही हैं, ज़्यादा कोई चेंजेस नहीं आए हैं। बिल्कुल प्रवीण टॉप पर है अभी भी, सक्षम नंबर 2 पर ही है पहले की तरह, संचित नंबर 3 पर, Abhijit, Ananya Garg, Deepanshu Agarwal, Kashish Katiyar, Divya the best under goes, Aastha और हर्षित फ्रॉम द मोतिहारी बिहार। इस बार हर्षित है, लेकिन वो जो बिहार, जो महाराष्ट्र वाले थे वो बाहर चले गए। तो बिहार एक बार एंट्री आते हैं तो महाराष्ट्र वाले बाहर चले जाते हैं, महाराष्ट्र वाले एंट्री करते हैं तो बिहार वाले बाहर चले जाते हैं ना। दोनों साथ साथ रहो बच्चे। Now let's see the next question, that is the question number 44, and the question is the central point on the surface of a spherical mirror is called center of curvature, focus, pole of radius of curvature. तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है बच्चे, सभी का आंसर आना चाहिए यहाँ तो, और सभी का आंसर करेक्ट भी आना चाहिए। Yes, last 7 seconds remaining and time's up, time's up बच्चे। बिल्कुल 26 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, लेकिन 11 स्टूडेंट जो यहाँ पर है इन्होंने रॉन्ग आंसर दिया है। बच्चे क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो मिरर होता है उस मिरर के सेंटर पॉइंट को क्या कहते हैं। तो सेंटर पॉइंट पर पोल होता है, सेंटर ऑफ कर्वेचर तो यहाँ पे होता है जहां पर फोकल लेंथ की डबल डिस्टेंस को हम बोलते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर, है ना। रेडियस ऑफ कर्वेचर के इक्वल जो डिस्टेंस होती है, जिस पॉइंट की डिस्टेंस रेडियस ऑफ कर्वेचर के इक्वल होती है उस पॉइंट को हम सेंटर ऑफ कर्वेचर कहते हैं। तो 26 स्टूडेंट का बिल्कुल करेक्ट आंसर है, डेट इज द, uh, पोल। सो अब देखते हैं लीडर बोर्ड में क्या कंडीशन रहेगी। यस, ज्यादा कोई चेंजेस नहीं आए हैं, सभी ने सही आंसर दिया है, तो कोई चेंजेस नहीं है रैंक में। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर अभिजीत और कशिश कटियार दोनों ने फास्टेस्ट आंसर दिया है। बहुत बढ़िया बच्चे। नंबर 1 पर अभी भी प्रवीण ही है, नंबर 2 पर सक्षम है, नंबर 3 पर संचित है, 4 पर अभिजीत, अनन्या, दीपांशु, कशिश, आस्था, हर्षित और अशनवीत। ठीक है बच्चे, इस बार दोनों ही हैं, मोतिहारी फ्रॉम बिहार और महाराष्ट्र वाले दोनों ही साथ साथ हैं। वेरी गुड बच्चे, बहुत बढ़िया। Now let's see the next question, and the question is question number 45। The difference between blue and red light is, blue light has lower energy, blue light has higher frequency than the red.
Blue light has longer wavelength than red light. Blue light has a faster speed in vacuum than the red light. So what should be the correct answer बच्चे? यस, क्वेश्चन जो है ये रिगार्डिंग है। हेलो बच्चे, वीईडी वैट, हेलो बच्चे, तनिष्क जिंदल, तैयबा चौधरी, ओके बच्चे, मन्नत पटेल, प्रतीक कुमारी, रॉयल गेमिंग बाबा, पेशल, रॉयल, मिस्टर रैंडम, एवरीवन। सो बच्चे टाइम सब हो गया है और ऑप्शन नंबर 2 यहाँ पे करेक्ट था। ओनली 17 स्टूडेंट ने करेक्ट आंसर दिया, ओनली 17 ने। जबकि यहाँ पर अगर हम देखें तो 19 एंड 21 स्टूडेंट का आंसर रॉन्ग है। मुझे नहीं पता ऐसा क्यों हुआ, बट बच्चे ऐसा नहीं होना चाहिए था ना। क्वेश्चन निहायत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। इस क्वेश्चन में सिर्फ आपसे ही पूछा गया था कि किसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा और किसकी फ्रीक्वेंसी कम है। तो we all are aware about it कि जो वॉयलेट कलर होता है it's have the lowest frequency rather than the, uh, red colour है द हाईएस्ट वेवलेंथ। तो वेवलेंथ का रिलेशन यहाँ नहीं पूछा गया है, फ्रीक्वेंसी का रिलेशनशिप पूछा गया था बच्चे। तो option number B is the correct answer और 17 ने ही करेक्ट दिया। Now let's see the leader board. देखो सक्षम का रोंग हो गया, संचित का रोंग हो गया, अभिजीत का भी रोंग हो गया, कशिश का रोंग हो गया, पता नहीं क्यों इतना मतलब दीपांशु ने फास्टेस्ट दिया है। Very good Deepanshu. Praveen top पर है, सक्षम नंबर 2 पर, संचित नंबर 3 पर, अनन्या गर्ग है बच्चे यहाँ पर 4 पर, दीपांशु, अभिजीत, आस्था, कशिश, हर्षित और अश्वजीत, अश्वजीत फ्रॉम महाराष्ट्र। ओके बच्चे, तो ये हमारे टॉप 10 के स्टूडेंट है, बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं। Now let's see the next question. Star twinkle on a clear night due to the atmospheric refraction, dispersion of light, scattering of light, reflection of light. अब मुझे पता है कि यहां पर भी बहुत सारे स्टूडेंट है ना रॉन्ग आंसर देने वाले हैं, मुझे पता है यहां पर भी बहुत से स्टूडेंट रॉन्ग आंसर कर देंगे। कैरी मिनाती बच्चा आंसर यहां नहीं देना है, आंसर आपको देना है मेंटी डॉट कॉम पर जाकर। रॉयल गेमिंग बाबा बिल्कुल है ना, डी आंसर आ रहा है। लेट्स सी, देख लेते हैं क्या होगा आंसर। शिवराज ने एक आया बच्चा आंसर यह ना दे, यहाँ पे आंसर नहीं देना है, आंसर आपको देना है मेंटी डॉट कॉम पर आपको जाना है, W W dot Menti dot com, code वहां पर एंट्री करना है, तब आपको आंसर देना है। ठीक है बच्चे, बिल्कुल। So what should be the correct answer, देख लेते हैं, टाइम सब हो गया है और बिल्कुल 27 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। मुझे लग रहा था बच्चे यहाँ पर स्कैटरिंग ऑफ लाइट कह देंगे, क्योंकि देखो तैयबा का आंसर रॉन्ग होगा, तैयबा रॉन्ग नहीं, आंसर सी नहीं होगा बच्चे। Option number 1 is the correct answer because of the atmospheric refraction. Scattering of light नहीं होगा, डिस्पर्जन ऑफ लाइट भी नहीं होगा, रिफ्लेक्शन भी नहीं होगा। The atmospheric refraction is the correct answer. तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। Now let's see the leader board.
और इस बार लीडर बोर्ड में अगेन वही ज्यादा कोई चेंजेस है नहीं। प्रवीण टॉप पर है, Saksham, Sanchit, Ananya Garg, Deepanshu, Abhijeet, Aastha, Kashish, Harshit from the Motihar Bihar and the Ashurjeet from the Maharashtra. तो हमारे टॉप 10 की लिस्ट में बच्चे हैं, है ना, बहुत बढ़िया। Now let's see the next question. The mirror which is used by an optician while testing eyesight of a patient is. बच्चे इस क्वेश्चन को थोड़ा सा पेशेंसली आंसर दीजिएगा, है ना, थोड़ा पेशेंसली आंसर दीजिएगा। आंसर देने के बाद बताइएगा बच्चे, बिल्कुल, है ना, कमेंट बॉक्स में। Yes, okay, so option number 1 is the correct answer और 20 स्टूडेंट का बिल्कुल करेक्ट है। वेरी गुड बच्चे, बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट। 20 स्टूडेंट ने बिल्कुल करेक्ट दिया है। बार बार फोन स्विच ऑफ हो रहा था बच्चे, सक्षम आपका जो फोन स्विच ऑफ हो रहा है उसको आप चार्जिंग में लगा सकते हो ना, आई थिंक। बिल्कुल अगर हम क्वेश्चंस को देखें, क्वेश्चन यहाँ थी सिंपल सा था, क्वेश्चन में कुछ ही ज्यादा नहीं पूछा गया था आपसे, बिल्कुल। तो जो ऑप्टिशियन मिरर यूज करते हैं it is the concave mirror, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट था और सिंपल ही क्वेश्चन था, इतना ज्यादा डिटेल में एक्सप्लेन करने की जरूरत भी नहीं है। लीडर बोर्ड पे चलते हैं बच्चे। अगर हम लीडर बोर्ड देखें यहाँ पर, तो इस बार लीडर बोर्ड में देखो, मुझे पता था इस बार क्वेश्चन कुछ बच्चे ऐसे जो होंगे वो रॉन्ग भी देने वाले हैं, काफी स्टूडेंट का रॉन्ग था, अदरवाइज फिर भी अच्छा हाईएस्ट पॉइंट आपके अच्छे हैं, तो बस रैंक आपकी बनी हुई है। प्रवीण यहाँ पर टॉप पे है, नंबर 2 पर है सक्षम, नंबर 3 पे है संचित, 4 पर Deepanshu, Ananya Garg, Abhijeet, Harshit from the Motihar, very good बच्चे, आस्था, कशिश कटिहार और दिव्या। ठीक है, तो ये हमारे टॉप 10 परफॉर्मर हैं। और इस बार जो फास्टेस्ट आंसर है वो है संचित का। संचित वेरी गुड बच्चे, बहुत बढ़िया। Okay, very good. Now let's see the next question. There is a question number 48 and the question is linear magnification has unit.
सेंटीमीटर, मीटर, डायोप्टर और unitless quantity. Question again simple सा है बच्चे, है ना। कल बिल्कुल बच्चे, कल टू मेंटीज हैं, एक मेंटी तो चेताली मैम और नाज मैम लेने वाली है और सेकंड मेंटी जो होगा वो आपको शाम को है, मतलब that is the student of the year, है ना। वो जो मेंटी है that is the student of the year mentee है और इस मेंटी में क्या रिवॉर्ड होगा, क्या प्राइजेस होगा, वो आपको कल ही रिवाइल करेंगे, ठीक है बच्चे। अब आप बता दीजिए टाइम सब हो गया है, क्या आंसर होना चाहिए था इसका? बिल्कुल वेरी गुड बेटा, 22 स्टूडेंट का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जो लीनियर मैग्निफिकेशन होता है उसकी कोई यूनिट नहीं होती, क्योंकि मैग्निफिकेशन का मतलब होता है v upon u, v is the image distance, u is the object distance, दोनों ही मीटर में होता है तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तब मैग्निफिकेशन के साथ कोई यूनिट ही नहीं होती। तो option number D is the correct answer, 22 student का बिल्कुल करेक्ट है। चलते हैं बच्चे लीडर बोर्ड पर, सभी का आंसर करेक्ट ही है, किसी का भी रोंग नहीं हुआ तो ज्यादा चेंजेस नहीं आएंगे, लेकिन इस बार जो दिव्या है इन्होंने फास्टेस्ट आंसर दिया है, ठीक है बच्चे। Now let's see the next question. Jasmine very good very good very good बच्चे, आपको ऐसे है ना हमेशा मोटिवेट रहना चाहिए, कोई भी मोटिवेशन मोटिवेटेड आपको मिल जाए, प्रवीण हो चाहे बीना डेम हो चाहे कोई भी और दूसरे स्टूडेंट हो, हमेशा मोटिवेटेड रहो बच्चे, है ना, कभी भी मतलब आपको ऐसे गिव अप नहीं करना चाहिए। This is the second last question बच्चे, and the question is a ray of light directed towards the optical center of a lens after refraction passes through the focus, passes undeviated, become parallel to the principal axis, is reflect is reflected back. So what should be the correct answer? Optical center से पास हो रही है बच्चे, तो ऑप्टिकल सेंटर से जब light रेज पास होती है तो क्या होगा? Passes through the focus, passes undeviated, become parallel to the principal axis, is reflected back. What should be the correct answer? क्या आंसर होगा बच्चे? यस, टाइम सब हो गया बच्चे, time सब and D very good, 24 student का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। It will passes undeviated बच्चे, जब भी लाइट रेज किसी भी लेंस से, लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से पास होती है, यानी कि सेंटर से पास होती है, तो विदाउट एनी डेविएशन वो सीधी स्ट्रेट पास हो जाती है। रीजन क्या है? हम ये कहते हैं कि लाइट रेज नॉर्मल के अलोंग आ रही है, तो लाइट रेज जब नॉर्मल के अलोंग होगी तो कोई डेविएशन वहां पर नहीं होगा। ओके बच्चे, सो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। वेरी गुड, है ना। पाली राणा, मयंक सिंह, जैस्मिन, अनिशा, बच्चे आ, अनीशा मैं आपको बता दूंगा बच्चे किस तरीके से डायग्राम आपको ड्रॉ करना है, उसकी एक सिंपल सी ट्रिक होती है। मैं आपको वो चीट जो चीटिंग वाली जो ट्रिक है वो भी मैं आपको बता दूंगा, बहुत सिंपल सी ट्रिक है, लेकिन उसके लिए आपको करना होगा career point NTSE चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस, ताकि जल्दी से आपको मिल जाए। ओके बीना डैम, वेरी गुड बच्चे, बहुत बढ़िया, excellent. Praveen Khandelwal. Now let's see the next question. चल पहले हम देख लेते हैं लीडर बोर्ड में क्या रहने वाला है। तो लीडर बोर्ड की कंडीशन देखते हैं बच्चे। एंड इस बार जो लीडर बोर्ड है इसमें प्रवीण खंडेलवाल, प्रवीण तो ऑलरेडी टॉप पर है ही, सेक्शन नंबर टू पर है, संचित नंबर थ्री पर, दीपांशु, अनन्या गर्ग, हर्षित, अभिजीत, आस्था, कशिश और Divya the best under goes. Okay बच्चे, now let's see the last question. This one is the our Menti last question and the question is a lens having virtual focus is a concave lens, convex lens, biconvex lens और plano convex lens. Virtual focus किसका होता है बच्चे? Which one have the virtual focus? जहां पर हमेशा वर्चुअल इमेजेस फॉर्म होती है। Yes, what should be the correct answer? Anisha Pruti अभी नहीं बच्चे, इसके लिए मुझे एक session लेना होगा, उस session पे मैं बिल्कुल आपको बताऊंगा, don't worry है ना, बिल्कुल बताऊंगा बच्चे। अनिशा बिल्कुल बच्चे है ना। सो नाउ टाइम सब और ट्वेंटी स्टूडेंट का बिल्कुल करेक्ट आंसर है, that is the concave lens, है ना। कॉन्केव लेंस कहो या कॉन्वेक्स मिरर कहो, दोनों की ही फोकस जो होते हैं वो वर्चुअल होते हैं। So I think very good बच्चे, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अच्छा, आपने लेट ज्वाइन किया था सेक्शन, उसके बावजूद भी आपने बहुत बढ़िया बच्चे, बहुत बढ़िया। अब आपको करना ये है, आपको यहाँ पर टाइप कर देना है नेम उन थ्री स्टूडेंट का जो टॉप थ्री पे रहने वाले हैं। आपको बताना है बच्चे टॉप थ्री पर कौन रहने वाला है। गेस तो आप कर ही सकते हो, तो गेसिंग पावर तो आपकी बहुत अच्छी है, मैं जानता हूँ, है ना। आपने मतलब इतने सारे क्वेश्चन हमने आपको करा दिए हैं, आधे से ज़्यादा क्वेश्चन तो आप गेस करके बता दो सर ये आंसर आने वाला है। तो आपकी गेसिंग पावर इतनी अच्छी हो गई, तो अब आप ये बता दो मुझे कि यहाँ पर आप टॉप टेन में कौन रहने वाले हैं। एक तो फिक्स है ना, बिल्कुल फिक्स है, एक तो बीना डैम, मतलब कि प्रवीण केरला NTSE तो फिक्स है ही, लेकिन नंबर टू पे कौन होगा, नंबर थ्री पे कौन होगा? क्योंकि जो नंबर वन, नंबर टू, नंबर थ्री पे रहने वाले हैं, कल टू मेंटी से बच्चे हैं, आप मॉर्निंग ट्वेल्व ओ क्लॉक से पहले अपनी पिक्चर सेंड कर दीजिएगा। और पिक्चर कहाँ पे सेंड करना है, आप चाहो तो मुझे टेलीग्राम पे सेंड कर सकते हो। टेलीग्राम का जो लिंक है, जो Telegram Group है, उस टेलीग्राम अकुल चौधरी बच्चे मैंने ले लिया आपका नेम, don't worry है ना, अकुल चौधरी मैंने ले लिया है आपका नेम। तैयाबा चौधरी, अच्छा प्रवीण सक्षम और संचित है ना, प्रवीण सक्षम और संचित के नेम यहाँ पर आ रहे हैं। ओके बच्चे अभी देख लेंगे लीडर बोर्ड में क्या रहने वाला है, लेकिन उससे पहले बहुत इंपॉर्टेंट है, जो भी स्टूडेंट यहाँ पर मेंटी को मेंटी पे विनर अप रहने वाले हैं, फर्स्ट सेकंड और थर्ड, मैं उन सभी से कह रहा हूँ बच्चे, उन तीनों से मैं कह रहा हूँ कि आपको अपनी पिक्चर्स या तो मुझे टेलीग्राम पे सेंड कर देनी है, मुझे व्हाट्सएप पे सेंड कर देनी है, या फिर आपको जो पिक्चर सेंड करनी है वो है CareerPoint का जो लिंक यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, मेल आईडी जो ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में गिवन है, उस मेल आईडी पर आपको सेंड कर देनी है। सबसे बेटर ये है कि आप जो CareerPoint का NTSE चैनल है टेलीग्राम पर, उस चैनल चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए। उस चैनल पर मैं भी हूं बच्चे, उस ग्रुप में मैं भी हूं, तो टेलीग्राम ग्रुप पर मैं भी हूं, उस टेलीग्राम ग्रुप के नाम मुझे पर्सनली सेंड कर देना, ठीक है। ठीक है बच्चे, सब देख लेते हैं क्या होने वाला है यहाँ पर। अच्छा उससे पहले एक और इंपॉर्टेंट, अगर जिस कभी जिसने भी अभी तक बच्चे रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है सीपी सेट के अंदर, वो भी रजिस्ट्रेशन करा लें, क्योंकि बहुत ही बेनिफिशियल एग्जाम है आप सभी के लिए, मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। इसकी लास्ट डेट जो है it is the twenty fourth of Jan, अच्छा सॉरी, लास्ट डेट जो है फिफ्टी और फिफ्थ ऑफ जनवरी इसकी रजिस्ट्रेशन डेट है लास्ट। आफ्टर डेट आपको फिफ्टी रुपीज पे करने होंगे, और इसकी जो डेट है एग्जाम की it is the twenty fourth of January. तो सीपी सेट आई होप आप सभी को अपीयर होना चाहिए, बहुत अच्छा एग्जाम है। Now let's see the leader board. तो लीडर बोर्ड में इस बार देख लेते हैं कौन रहने वाला है। अनन्या का आंसर रॉन्ग हो गया बच्चे ना, इस बार अनन्या का आंसर रॉन्ग था बिल्कुल। प्रवीण, सक्षम और संचित, ये है यहां पर topper. Praveen, Saksham and Sanchit are the toppers बच्चे, वेरी गुड बच्चे। Praveen, Saksham and Sanchit, heartiest congratulation बच्चे एवरीवन। और आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन जो मेरे साथ इतने टाइम तक बने रहे, है ना। वेरी गुड बच्चे, बहुत अच्छा परफॉर्म आप सभी कर रहे हो। जो स्टूडेंट यहाँ पर नए हैं बच्चे, CareerPoint NTSE चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और एक और इंफॉर्मेशन मैं आपको बता देता हूँ, कल भी बच्चे, कल भी हमारी मेंटी है, मेंटी का नेम है स्टूडेंट ऑफ द ईयर। तो पूरे साल में हम देख लेते हैं, हम, हम फुल फुल सिलेबस की जो मेंटी रहेगी, पूरे साल में जो भी आपने अच्छा, पूरे साल में जो भी आपने स्टडी की है उसी के ऊपर बेसिस पर, उसी के बेस पर मेंटी है। मेंटी में क्या प्राइस देने वाला है, क्या गिफ्ट देने वाला है, वो कल ही रिवील होगा। तो आप बिल्कुल ज्वाइन कीजिएगा student of the year mentee कल बिल्कुल सिक्स ओ क्लॉक पर, है ना, इवनिंग सिक्स पर, ठीक है बच्चे। सो आज के लिए इतना ही। एंड वंस अगेन, वंस अगेन बच्चे, very good, excellent, Praveen Kerala, MTSC, Saksham and Sanchit, आपकी पिक्चर्स बच्चे सेंड कर देना है, ठीक है ना। ओके बच्चे, सो आज के लिए इतना ही। Tata, bye bye, take care and good night.